Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो आज इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर है ना, pharmaceutical chemistry chapter number five, जिसके अंदर लोग पढ़ रहे थे pharmaceutical dosage form. बहुत लंबा चैप्टर रहा ये, एक्चुअली इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक थे और जैसे मैंने कहा था कि लास्ट लेक्चर एक या दो पार्ट में हो सकता है, बट मैंने एक ही पार्ट में कर दिया है। फिर से कह रहा हूं थोड़ा सा ये लेक्चर लंबा होगा, ठीक है ना। कॉपी पेन लेके बैठे, बहुत सारी बातें होंगी इसके अंदर जो कई बार क्या होता है समझ तो लेता है बच्चा, लेकिन बाद में उसे सोचता है कि दिक्कत आती है, तो लिखे साथ के साथ। और पानी वानी लेके बैठे हैं, ठीक है ना, बिल्कुल फ्रेश, एकदम फ्रेश माइंड से बैठे हैं, बिल्कुल भी दाएं बाएं ध्यान नहीं भटकना चाहिए। लास्ट लेक्चर अच्छे से खत्म करेंगे। फिर कह रहा हूं अगेन ये जो टॉपिक है थोड़ा सा हटके है, मतलब कि अभी तक आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा, कोई बच्चा बीएससी वगैरह करके आया तो अलग बात है, अदरवाइज इंटर के बाद, इंटर तक अभी तक इस टॉपिक के बारे में डिटेल में नहीं पढ़ा होगा, ठीक है ना। तो इस टॉपिक को हम लोग थोड़ा सा लेंगे डिटेल में और स्टार्ट करते हैं। फिर इसको हम लोग करें स्टार्ट। <laughs> खुश हो जाओ, लास्ट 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 लेक्चर है चैप्टर नंबर फाइव का, ठीक है ना, तेईसवां लेक्चर है। ओके शुरू करें, चलो। तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट, जहां पे हम लोग sera, vaccine, toxoid है ना, वैसे तो बहुत प्रकार के होते हैं, ठीक है, लेकिन हम लोग sera, vaccine, toxoid तीन कैटेगरी लेंगे यहाँ पर इसकी, और इसी के अंदर सब कैटेगरी कैटेगरी को समझने के लिए कोशिश करेंगे। और हमारे सिलेबस में बेटा स्पेशल मेंशन है कि हमें इनकी ना क्या देखनी है, मैन्युफैक्चरिंग पे फोकस करना है। किस पे फोकस करना है? मैन्युफैक्चरिंग पे, है ना, कि ये बनती कैसे हैं, इस पर हमें विशेष ध्यान देना है और उसी चीज को हमें पढ़ना भी है। ये हमारे सिलेबस में मेंशन है। तो स्टार्ट करें। तो शुरुआत करते हैं इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट। क्या होते हैं इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट, ठीक है। तो डेफिनेशन के हिसाब से समझे अगर हम लोग, तो ऐसे प्रोडक्ट हैं ये इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट कंप्राइज, कंप्राइज मतलब इस प्रोडक्ट की कैटेगरी में जो लोग होते हैं, कंप्राइज अ ग्रुप, यहां पर एक ग्रुप होता है फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन का विद डाइवर्स ओरिजिन, जो कि अलग अलग जगहों से बनते हैं, यानी अलग अलग तरीकों से बनते हैं, but with a common pharmacological purpose, but उन सब का पर्पस एक ही होता है, that is the modification of immune status. हमारा जो इम्यून स्टेटस है उसको मॉडिफाई कर देते हैं, मॉडिफाई कर देते हैं मतलब उसको जगा देते हैं एक तरह से, ठीक है ना। स्टेटस ऑफ the recipient, जिसके अंदर की ये प्रोडक्ट डाला जाएगा, उसका जो इम्यून सिस्टम है मॉडिफाई हो जाएगा। डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम मॉडिफिकेशन लिखा हुआ है, तो मॉडिफिकेशन का मतलब होता है कोई चीज मॉडिफाई होना, बदल जाना। कैसे? जैसे कि हमने पोलियो वायरस लिया, वायरस नहीं लेना है, पोलियो vaccine लेनी है, ठीक है। तो पोलियो vaccine लेने के बाद हमारा इम्यून सिस्टम मॉडिफाई हो गया। कैसे मॉडिफाई हो गया? वो हमारा इम्यून सिस्टम जो vaccine लेने से पहले शायद अगर पोलियो वायरस डायरेक्ट अटैक कर जाता तो हमारी बॉडी का कोई ना कोई सिस्टम खराब हो जाता, हाथ पैर वगैरह। लेकिन vaccine लेने के बाद इम्यून सिस्टम मॉडिफाई कर गया, अब आएगा तो उसे फोड़ देगा। किसको?
पोलियो के वायरस को मार देगा वो अब, ठीक है। तो मॉडिफाई कर दिया उसने, बदल दिया उसे, ठीक है। Either to provide immunity to infection, अब मॉडिफाई किस प्रकार से कर रहा है वो, या तो either to provide immunity to the infectious disease, या तो जो इन्फेक्शियस डिजीज है, जो डिजीज इन्फेक्शन फैलाती है उसके खिलाफ इम्यूनिटी दे देगा, या to aid in detection of such disease, या एड मतलब हेल्प करेगा ऐसे डिजीज के डिटेक्शन में। अब जब डिटेक्ट हो जाएगी ऐसी डिजीज तो हमारा इम्यून सिस्टम रेडी हो जाएगा कि अरे ये आया पोलियो वायरस, सब तैयार हो जाओ, मारना है इसको, डिटेक्ट कर लिया। तो कुछ भी हो सकता है, या तो इन-, लड़ने इम्यूनिटी हमारी स्ट्रांग कर देगा या डिटेक्ट करने में हेल्प करता है। और यही तरीके होते हैं जिससे कि हमारा इम्यून सिस्टम अलर्ट हो जाता है भविष्य में उन बीमारियों के लिए जिन बीमारियों की हम लोग vaccine ले लेते हैं, ठीक है। The immunological product are currently available are of the following type. Current में देखा जाए तो तीन प्रकार से इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट जो अवेलेबल है हमारे पास, vaccine के रूप में, ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन्स के रूप में और मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के रूप में। ये दोनों जो है बेटा, इन दोनों में ही क्या रहता है, एंटीबॉडीज। क्या रहती हैं, एंटीबॉडीज होती हैं, यानी कि रेडीमेड। क्या रहेगा, रेडीमेड, यानी कि हम कहीं से पहले से एंटीबॉडी तैयार रखें। एंटीबॉडी क्या है, एंटीबॉडी हमारी बॉडीज के रक्षक हैं, सिपाही हैं, ठीक है। एंटीबॉडी क्या होते हैं, हमारी बॉडी के सिपाही हैं। तो इन दोनों केस में क्या होता है, रेडीमेड सिपाही हमारी बॉडी में डाले जाते हैं और वो फाइट करते हैं, ठीक है। इसके केस में क्या होता है, vaccine, vaccine देने से हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिव होता है और वो सिपाही बनाने लगता है, ये अंतर आता है, ठीक है ना। समझेंगे इन्हें बारी बारी से। तो देखो ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन्स क्या बात कह रहा है, ये क्लियर है यहां तक बातें, बात मेरे ख्याल समझ में आ रही होगी। अभी डिटेल में पढ़ेंगे सब कुछ बारी बारी से कि क्या है, तीनों में क्या अंतर आता है, सब कुछ पढ़ेंगे। सिर्फ अभी फिलहाल इतना समझते चले, एंटीबॉडी, जिसको एंटीबॉडी नहीं पता है आगे और क्लियर हो जाएगा। एंटीबॉडी मैंने बताया जैसे सिंपल भाषा में कि हमारी बॉडी के सोल्जर होते हैं, जिनको नहीं पता बेटा वो थोड़ा सा वीडियो पॉज करके एक बारी क्या कर लें, थोड़ा सा डेफिनेशन इसकी चेक करें, ठीक है। अदरवाइज फिर से आते हैं हम यहाँ पे वापस। Human immunoglobulin, immune globulin injection is used. देखो ये इंजेक्शन होता है use to prevent infections, infection को रोकने के लिए, और make the infection less severe, या फिर जो इन्फेक्शन है उसको कम घातक बनाने के लिए, कम सीवियर कर देता है ये। When your body has weak immune system, जब हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम वीक होता है, हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम उतना अच्छा नहीं है कि वो बहुत अच्छी मात्रा में एंटीबॉडी बनाए, है ना, हमारी बॉडी के अंगरक्षक बनाए, तो ऐसी अवस्था में हम लोग इम्यून ग्लोबुलिन का इंजेक्शन देते हैं। क्या करता है ये, immune globulin contain antibodies. Antibodies अभी थोड़ा सा आगे आएगा डिटेल में, फिलहाल के लिए इतना समझो एंटीबॉडीज क्या है, वो मॉलिक्यूल है हमारी बॉडी के जो बीमारियों से लड़ते हैं। एंटीबॉडीज क्या है, वो मॉलिक्यूल जो बीमारियों से लड़ते हैं।
That make your immune system stronger. अब जब इम्यून सिस्टम का काम क्या होता है, एंटीबॉडीज बनाना। अगर वो सही से एंटीबॉडी नहीं बना पा रहा है तो यानी कि हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर पड़ गया, यानी कि सिपाही तैयार नहीं कर पा रहा है, तो उसको स्ट्रॉन्ग कर देगा। जाहिर सी बात है बाहर से सिपाही आ गए हेल्प करने के लिए। Okay, it is used for patient who have primary humoral immunodeficiency. अब ह्यूमोरल इम्यूनोडेफिशिएंसी बेटा हम लोगों ने जो इम्यूनिटी वाला पार्ट पढ़ा था ना, active immunity, passive immunity, types of immunity के अंदर एक हमारे हमने ह्यूमोरल, ह्यूमोरल वाला पार्ट पढ़ा था। अभी उसको डिटेल में नहीं जाना है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना वहां पर, बाद में उसको चेक कर लेना, ठीक है। जहां पे हमने इम्यूनिटी वाला पार्ट पढ़ा था, ह्यूमोरल इम्यूनोडेफिशिएंसी जब होगा, ठीक है, उसे हम पीआई कहते हैं। तो किस केस में हमें देना पड़ेगा जहां पर ह्यूमोरल इम्यूनोडेफिशिएंसी हो जाएगी या इडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिया ऑफ परप्यूरिया हो जाएगा या क्रोनिक इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा हो जाएगा। ये सारे कंडीशंस हैं जहां पर हमारा इम्यून सिस्टम वीक पड़ जाता है। अलग अलग तरह की कंडीशन है, अलग अलग रीजन होते हैं इनके। हम ये रीजन पे नहीं जाएंगे, कंडीशन में उस पर नहीं जाएंगे, केवल हम देख रहे हैं कंडीशंस क्या क्या हैं। क्रोनिक इम्यून थ्रोम्बोसाइटोपेनिक परप्यूरा है, क्रोनिक इन्फ्लेमेटरी डीमाइलिनेटिंग पॉलीन्यूरोपैथी, ठीक है, और डर्म, डर्मेटोमायोसाइटिस, ठीक है ना। तो ये तमाम तरह की ऐसी बीमारियां हैं या ऐसी कंडीशंस हैं जहां पर हमारा इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है। जब हमारा इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, प्रॉपर एंटीबॉडीज नहीं बना पा रहा है, तो हमको बाहर से एंटीबॉडीज लेने की जरूरत पड़ती है, ठीक है। तो हम लोग क्या लेते हैं, इम्यून ग्लोबुलिन, एक तरह का प्रिपरेशन होता है, देखेंगे आगे। It is also used to improve muscle strength. अच्छा, इसके अलावा इम्यून ग्लोबुलिन जो बाहर से एंटीबॉडीज ले रहे हैं वो हमारा मसल स्ट्रेंथ को भी इंक्रीज करता है and disability in patient with multifocal motor neuropathy. Jin patients के अंदर मल्टीफोकल मोटर न्यूरोपैथी होती है, अगेन मसल कंडीशन है, तो वहां पे थोड़ा सा क्या होता है, ये उसको इंप्रूव कर देता है। अब उसके अलावा immune globulin injections belong to a group of medicine known as immunizing agents, ठीक है। इनको हम लोग क्या बोलते हैं, इम्यूनाइजिंग एजेंट, जो इम्यूनाइज कर रहे हैं, यानी कि एक तरह से हमारा इम्यून सिस्टम को इंप्रूव कर रहे हैं। Human immunoglobulins are manufactured from human plasma. देखेंगे अभी आगे, जो ह्यूमन ग्लोबुलिन है जो इंसानों को दिया जाता है वो होता क्या है, अभी शायद आप लोगों ने देखा होगा कोरोना काल में क्या हो रहा था कि जो पेशेंट कोरोना से उबर आया, जिसको कोरोना था और वो ठीक हो गया, उसके प्लाज्मा में से एंटीबॉडीज लेकर के दूसरे के अंदर डाले जा रहे थे जिसको कोरोना था। याद आया कुछ ऐसा? नहीं याद आया। अच्छा, कुछ को याद आ गया, ठीक है। <laughs> पता है, कुछ लोगों को पता है, है ना, जिनके एंटीबॉडीज, भाई जिसको बीमारी थी यानी कि उसके अंदर वो एंटीबॉडीज डेवलप हो जाता था, तो हम लोग क्या करते थे, उसे हम प्लाज्माफेरेसिस कहते हैं। यहां से लगाया एक सुई, ब्लड को बाहर निकाला और वापस से ब्लड को ला करके दूसरे जगह से बॉडी के अंदर डाल देते थे। केवल बीच में एक मशीन लगी होती थी, देखेंगे अभी यहाँ पे आएगा जब मैं आगे बताऊंगा, वहां से प्लाज्मा फिल्टर कर लिया जाता था जिसके अंदर एंटीबॉडीज होती थी। तो human immunoglobulins are manufactured from human plasma using various procedure. कई सारी प्रोसीजर होती हैं जिसमें एक प्लाज्माफेरेसिस होती है, अभी आगे देखेंगे आएगा लेक्चर में। इम्यूनोग्लोबुलिन प्रिपरेशन फॉर सबक्यूटेनियस, अगर इंजेक्शन मेरा सबक्यूटेनियस लगेगा या इंट्रामस्कुलर लग रहा है, एससी या I am आई जी, है ना, ये देखो आई जी, आई जी क्या होता है, immunoglobulin, and intravenous I V I G. Application differ with respect to manufacturing, protein content and tolerance. हमें इंजेक्शन कहां देना है, सबक्यूटेनियस देना है, इंट्रामस्कुलर देना है या इंट्रावीनस देना है, उसी के अकॉर्डिंग उसकी मैन्युफैक्चरिंग और उसके अंदर जो प्रोटीन कंटेंट लिया जाता है और उसकी टॉलरेंस होती है, ये सब चीजें क्या होती हैं, बदल जाती हैं, ठीक है, अलग-अलग हो जाती हैं। आगे आते हैं, human immunoglobulin provide passive immunity. बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन मार्क करेंगे ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट है वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए। ये पैसिव इम्यूनिटी, पैसिव मतलब जो बाहर से दी जा रही है, हमारी बॉडी ने खुद पैदा नहीं करी है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, passive. Active immunity, passive immunity सब पढ़ाया हुआ है, बोलो हाँ, ठीक है। Passive immunization involve giving a person someone else antibody. Passive में क्या है, उसके खुद की तो है नहीं, तो किसी और की एंटीबॉडीज उसकी बॉडी में डाली जाती हैं टू हेल्प प्रिवेंट और फाइट सर्टन इन्फेक्शियस डिजीज, जिससे कि वो लड़ सके, रोकथाम कर सके, ठीक है। उस इंसान के अंदर जो बीमारी हो गई है जिसके अंदर एंटीबॉडीज नहीं बन रही थी, उसके अंदर हमने डाल दी किसी और की एंटीबॉडी, अब क्या होगा, बच जाएगा, प्रिवेंट कर ले जाएगा, लड़ जाएगा, किससे, बीमारी से उसका शरीर। This type of immunity is short lived but provide immediate protection. ये इम्यूनिटी शॉर्ट लिव्ड होती है। इसमें सबसे अच्छा एग्जांपल मैं यहां पे लेके चलता हूं, जो हम आगे पढ़ेंगे, टिटनस का। टिटनस का इंजेक्शन जब लगता है तो क्या कहा जाता है कि छह महीने के लिए, अगर आपको अभी किसी लोहे से चोट लग गई है, जंग वाले गंदे लोहे से, तो टिटनस का इंजेक्शन लग जाता है। अब आपको फिर से बीस पच्चीस दिन बाद लग गई है और आपने बताया कि मैं टिटनस का इंजेक्शन लगा हुआ है, डॉक्टर कहता है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, छह महीने के लिए जो तुम्हें टिटनस का इंजेक्शन लगा है वो एंटीबॉडी आपकी बॉडी में कम से कम छह महीने जिंदा रहती है, वो मारेंगे उसको जो आएगा अगर टिटनस, है ना। तो इस प्रकार से ये शॉर्ट लिव्ड है। लेकिन जो प्रॉपर एक्टिव इम्यूनिटी होती है वो लाइफ लॉन्ग रहती है, जिंदगी भर रहेगी आपके शरीर में। सब समझेंगे, इसी लेक्चर में आने वाला है, ठीक है, क्लियर है। तो ये भी हो गया, एक शॉर्ट लिव्ड होती है, ये क्या होती है, शॉर्ट लिव्ड है, क्लियर। चलें आगे। तो ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन का बात चल रहा था, अब बात कर लेते हैं मोनोक्लोनल क्लोनल एंटीबॉडीज। ये क्या चीज है, ये भी एंटीबॉडीज हैं, वो भी एंटीबॉडीज था, अंतर क्या है, ठीक है। ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन में हमने क्या कर लिया था, इंसान के अंदर से निकाल निकल के अपना काम कर लिया था। यहाँ पे देखो क्या हो रहा है, monoclonal antibody also called M O A B या M A B S, short form में बोल दिया जाता है इसको, आर प्रोटीन्स, ये एक तरह की प्रोटीन्स होती है made in laboratories that act like proteins called antibodies. इनको हम लोग लैब में बनाते हैं और ये उसी प्रोटीन, एंटीबॉडीज भी प्रोटीन्स हैं बेटा, मार्क करें क्वेश्चन, ये भी one mark. Antibodies are also protein. हमारी बॉडी में मैक्सिमम चीजें प्रोटीन्स की बनी हुई होती हैं, इसीलिए हमारी बॉडी को प्रोटीन की बहुत ज्यादा नीड होती है। तो लैब में एक खास तरह की प्रोटीन बनाई जाती है जिसको हम मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज कहते हैं, वो हमारी बॉडी की एंटीबॉडीज की तरह ही वर्क करती हैं। Antibodies are part of your immune system. अब आगे बता रहे हैं कि एंटीबॉडी हमारे बॉडी का इम्यून सिस्टम का पार्ट है। दे सीक, सीक मतलब ढूंढते हैं, कौन? एंटीबॉडी ढूंढते हैं, seek out the antigens. Antigen कौन होते हैं? डिजीज कॉजिंग एजेंट, यानी कि फॉरेन मटेरियल। एंटीबॉडीज जितना भी डिजीज कॉजिंग एजेंट यानी कि एंटीजन, अब ये वर्ड दिमाग में सेट कर लो, antigen disease causing agent. Antigen क्या होता है? एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करवाता है हमारी बॉडी में, ठीक है ना। किसी कोई एंटीजन हमारी बॉडी में आ जाएगा तो एंटीबॉडी आके अटैक कर देगी उसके ऊपर। याद कर लो इसको, बार बार रिपीट नहीं करूंगा। तो ये एंटीजेंस को क्या करती है? ढूंढती है एंड स्टिक टू देम, और उनसे चिपक जाती है। आगे थोड़ा सा देखेंगे हम, इसमें आगे आएगा, उसका मैकेनिज्म समझेंगे। टू डिस्ट्रॉय देम, उसे चिपक करके फिर उस एंटीजन को ये मार डालती हैं। खेल खत्म हो गया, एंटीबॉडी, ठीक है ना। ये लाइन आप चाहो तो ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन में भी लिख सकते थे, कॉमन है, क्योंकि एंटीबॉडी का काम करने का तरीका यही होता है। Laboratory made monoclonal antibody help stimulate your own immune system. ये हेल्प करती है हमारे खुद के इम्यून सिस्टम को स्टिमुलेट करने में, ठीक है। The word monoclonal, monoclonal, clonal word आया क्लोन से, refer to the fact that the antibodies created in the laboratory are clones. ये क्लोन्स होती हैं, उसका रूप मतलब एक तरह से कॉपी बना रहे हैं हम किसी की। They are exact copies of one antibody, यानी कि मान लो कोई हमारी बॉडी से एंटीबॉडी ली और उसकी ढेर सारी कॉपी बना ली गई है। The generic names of the product often include the letter MAB. जो भी जेनरिक नेम होता है, जो प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है मोनोक्लोनल एंटीबॉडी का, उसका जेनरिक नेम होगा, उसके लास्ट में एमएबी लिखा रहता है। कैसे देखो जरा, इट इज ए वी मेब, मैब, मेब नहीं मैब, मैब, ठीक है ना। जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, अब कभी अगर इस तरह का सीसी देखो और आखिरी में एमएबी लिखा हो तो समझ जाना एंटीबॉडीज दी जा रही हैं, ठीक है ना। लास्ट में क्या लिखा रहता है? MAB, MAB, monoclonal antibodies at the end of the name. Monoclonal antibody provide again passive immunity. Mark करेंगे इस बात को, कैसी होती है ये भी पैसिव। भाई एंटीबॉडीज जब बाहर से दी जाएंगी, चाहे किसी प्रकार की हो, चाहे किसी इंसान से निकाल के दूसरे इंसान में डाल दी जाए या हम लेबोरेटरी में बना के डालें, है तो एंटीबॉडीज ना, वो कुछ टाइम के बाद खत्म हो जाएंगी, मर जाएंगी, तो हमें वापस बाहर से डालनी पड़ती है। ओके, अब सवाल ये आता है यहां पर कि हमने यहां बोला है मोनोक्लोनल, तो क्लोन का मतलब क्लियर हो गया। अब ये मोनो, और कई बार हम पढ़ते हैं मोनोक्लोनल और होता है पॉलीक्लोनल एंटीबॉडीज, ये क्या चीज है? मोनोक्लोनल और पॉलीक्लोनल। तो सिंपल सी बात है, मोनोक्लोनल में एक प्रकार की एंटीबॉडी होती है, पॉलीक्लोनल में कई प्रकार की एंटीबॉडीज होती है, यानी कि वो कई प्रकार की बीमारियों को मारेगा। ठीक है। The difference between the two types of antibody is in the name. इसका डिफरेंस इसके नाम में छुपा हुआ है। मोनो रेफर्स टू, मोनो का मतलब क्या है? To one, and poly refers to mano, many. Mono का मतलब वन, पॉली का मतलब कई सारी। Monoclonal antibodies are clones. Monoclonal clone होती हैं, एग्जैक्ट कॉपी होती हैं ऑफ जस्ट वन एंटीबॉडी, केवल एक ही एंटीबॉडी की ढेर सारी कॉपी होती हैं monoclonal antibodies. And they bind to one antigen only, और ये केवल एक ही प्रकार के एंटीजन को बाइंड करेंगी, यानी कि मारेंगी, उससे बंधेंगी और उससे मारेंगी। Polyclonal antibodies come from several different types of immune cells. जो पॉलीक्लोनल है वो कई सारे इम्यून सेल से मिलकर बना होता है and will bind to more than one antigen, और ये एक से ज्यादा एंटीजन को वो बांध सकती है, मार देगी। क्लियर है बातें? Types of disease monoclonal antibody treat. आजकल हम लोग मोनोक्लोनल एंटीबॉडी से किस किस प्रकार की बीमारियों को ठीक किया जा रहा है, तो इसमें है कैंसर, ऑर्गन ट्रांसप्लांट रिजेक्शन। जब हम ऑर्गन को लगाते हैं ना कि एक, एक इंसान का दूसरे इंसान में, तो बॉडी रिजेक्ट करती है, उसको हम ओवरकम करवाते हैं इससे। Inflammatory and auto immune disorder including allergies, यहां पर है। Infections including Covid nineteen, Covid nineteen में भी हम लोगों ने इसका इस्तेमाल किया हुआ है, जैसे मैं बता ही रहा था अभी। ऑस्टियोपोरोसिस, आई कंडीशंस है, माइग्रेन्स है, हाई कोलेस्ट्रॉल है और नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर है। तो तमाम तरह की बीमारियां हैं जहां पे हम लोग मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज का यूज कर रहे हैं। अब कैसे करते हैं, किस प्रकार की बीमारियां हैं, वहां हम डिटेल में नहीं जा रहे हैं अभी फिलहाल। बीमारियों के नाम से कैंसर वगैरह तो पता ही है, ट्रांसप्लांट पता है, ऑटो इम्यून पता है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन हमको पता है, ठीक है। इन बीमारियों में हम लोगों ने मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज का यूज कर रखा है। क्लियर है? फिर तीसरी वैरायटी जो आती है, हम लोग क्या पढ़ रहे थे? इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट। पहला क्या था? इम्यून ग्लोबुलिन्स, दूसरा मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, और तीसरा क्या आ गया? Vaccine. डिस्कस लेटर, इसी में हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे vaccine को। ठीक है, स्टार्ट करें। अब जो स्टार्टिंग के दोनों थो, दोनों थो नहीं, दोनों थे, ठीक है, जो स्टार्टिंग में दोनों थे मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज और, अ, इम्यून ग्लोबुलिन्स, ठीक है ना, वो दोनों क्या है? एंटीबॉडीज है, और उन दोनों को हम लोगों ने कवर किया है sera के अंदर। बात समझ में आई? sera क्या होता है अब इस पता चलेगा। sera भी क्या है? एक तरह की प्रिपरेशन है जिसके अंदर एंटीबॉडीज होती हैं। sera क्या है? एक तरह की प्रिपरेशन है जिसके अंदर एंटीबॉडीज होती है, यानी कि इसके अंदर ऊपर की दोनों वैरायटी हमारी इम्यूनोलॉजिकल प्रोडक्ट कवर हो जाएंगे।
आओ देखें तो sera क्या होता है। तो sera, sera मीन सीरम। तो sera का मतलब क्या होता है? सीरम डेट कंटेन्स एंटीबॉडी। ऐसा सीरम, अब सीरम पता है ना, सीरम तो पता होगा, अगर याद होगा ब्लड के अंदर प्लाज्मा होता है, उसमें से हम क्लॉटिंग फैक्टर हटा देते हैं तो बचा हुआ पार्ट सीरम होता है। या जो चोट लगने के बाद जब चोट खून निकलना बंद हो जाता है तो येलोइश सा फ्लूइड निकलता है, उसको सीरम बोलते हैं। याद आ रहा है कुछ? कुछ नहीं आ रहा, चलो हम यहाँ याद दिलाएँगे। Sera मीन्स सीरम, sera का मतलब सीरम होता है, डेट कंटेन एंटीबॉडी, इसके अंदर एंटीबॉडीज होती हैं। अब है क्या चीज ये सीरम क्या है? Serum is the fluid, serum वह फ्लूइड है, वह तरल पदार्थ है, एंड सॉल्यूट, फ्लूइड और सॉल्यूट होता है कंपोनेंट ऑफ ब्लड, ब्लड का ही कंपोनेंट है serum, which does not play a role in clotting. Blood का वो हिस्सा, ब्लड को बाहर निकाला जाए तो उसका वो हिस्सा अलग कर दिया जाए जो ब्लड को जमाने में हेल्प करता है, क्लॉट करवाता है। उसके अलावा जो पार्ट बच जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? सीरम बोल देते हैं। It may be defined as blood plasma. इसको हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि ब्लड का प्लाज्मा ले लो और उसमें से विदाउट द क्लॉटिंग फैक्टर, जितने भी क्लॉटिंग फैक्टर्स थे, जितने भी क्लॉटिंग फैक्टर्स थे जो ब्लड को क्लॉट करते हैं, उनको हम हटा दें तो बचा हुआ पार्ट क्या कहलाएगा? सीरम कहलाएगा। ठीक है, तो blood plasma without clotting factor, तो सीरम को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, इतना काफी है। ठीक है, और as blood with all cells and clotting factors removed, या हम ऐसे कह लें ब्लड विद ऑल सेल्स, सभी सेल्स के साथ एंड क्लॉटिंग फैक्टर हमने क्या कर दिया है? रिमूव कर दिया है, ऐसे ही बोल सकते हैं। सीरम इंक्लूड्स ऑल प्रोटीन। अब बता रहा है सीरम के अंदर सारे टाइप के प्रोटीन्स होते हैं, एल्बुमिन, ग्लोबुलिन्स, ठीक है ना, सब होता है उसके अंदर। Not used in blood clotting, वो सारे प्रोटीन्स होते हैं जो ब्लड क्लॉटिंग में इस्तेमाल नहीं होते हैं। हर प्रकार का इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, एंटीबॉडीज होते हैं, एंटीजेंस होते हैं, hormones and exogenous substance, example drugs और माइक्रो ऑर्गेनिज्म, या हमने कोई चीज खा रखी है ड्रग्स वगैरह, तो वो भी सीरम के अंदर पाया जाता है। ठीक है, serum does not contain white blood cell, इसके अंदर व्हाइट ब्लड सेल नहीं होते हैं। ठीक है, रेड ब्लड सेल्स नहीं होते हैं एंड प्लेटलेट्स और क्लॉटिंग फैक्टर नहीं होते हैं। तो ये सीरम को अच्छे से क्लियर कर दिया मैंने यहाँ पे, सीरम क्या चीज है, क्या क्या चीजें उसके अंदर हो सकती हैं, क्या क्या चीजें उसके अंदर नहीं होंगी। सीरम क्लियर हो गया अच्छे से, क्लियर है बातें? Okay. It is obtained from animal that has been immunised. अब हम लोग करते क्या हैं, ये जो sera है यानी कि जो सीरम है, ठीक है, हर किसी का तो फायदेमंद है नहीं, हमारा मेन टारगेट क्या है? एंटीबॉडीज। अच्छा, एंटीबॉडीज कब आएँगी? क्या एंटीबॉडी हर समय हमारी बॉडी में मौजूद है? थोड़ी बहुत तो रहती हैं, और कुछ खास एंटीबॉडी तभी आती है जब खास तरह की बीमारी हमारी बॉडी पर अटैक करती है, उससे पहले वो एंटीबॉडीज हमारी बॉडी में नजर नहीं आती हैं। तो हमें वही तो एंटीबॉडी चाहिए, वो खास वाली। तो कह रहा है it is obtain from animal, ये उस जानवर से हम लोग प्राप्त करते हैं, ये वाला जो sera है या सीरम है, डेट हैज बीन इम्यूनाइज्ड, जिसको इम्यूनाइज किया गया हो, मतलब इंजेक्शन दे रखा होगा, इंजेक्शन देने के बाद क्या होता है, उसके अंदर एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है, वैक्सीनेशन दिया हो, आइदर बाय एंटीजन इंजेक्शन, या तो उसको एंटीजन का इंजेक्शन दे दिया हो, और infection with micro organism containing the antigen, या ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से उसे हम इन्फेक्ट कर दें जिसके अंदर एंटीजन मौजूद हो। तो जैसे ही एंटीजन जाएंगे बॉडी के अंदर, उसके अंदर एंटीबॉडीज बनना शुरू हो जाएंगे। टू ऑब्टेन सीरम, सीरम को ऑब्टेन करने के लिए a blood sample is allowed to clot. जो ब्लड हम निकालते हैं एनिमल जानवर के अंदर से, उसको क्या करते हैं, क्लॉट कर लेते हैं, कोगुलेट जम जाता है ना खून। फिर the sample is then centrifuged, उसके बाद बहुत तेजी से उसे घुमाया जाता है तो सेंट्रीफ्यूगेशन होता है, ठीक है। तो जो सेल्स होते हैं वो सब एक तरफ हो जाते हैं, केवल ऊपर लिक्विड लिक्विड वाला पार्ट अलग हो जाता है। देखो क्या होता है, क्या जैसे मान लो टेस्ट ट्यूब है, इसके अंदर मैं खून ले लिया, यहाँ तक मान लो खून भरा हुआ है, ये खून पूरा जम जाएगा। क्या हो जाएगा, जम जाएगा, जम गया पूरा खून। फिर जब हम इसे सेंट्रीफ्यूज कराएंगे, सेंट्रीफ्यूज का मतलब होता है बड़ी तेजी से इसको एक मशीन होती है उसमें बड़ा तेजी से घुमाते हैं। जब हम इसे बड़ी तेजी से घुमाएंगे तो अगले स्टेप में क्या हो जाएगा, ये जितने भी इसके अंदर सेल थे वो सारे यहाँ नीचे की तरफ आ जाएंगे और ऊपर केवल क्या रह जाएगा, सीरम रह जाएगा। ऊपर केवल क्या रह जाएगा, सीरम रह जाएगा। नीचे जितने भी सेल होंगे वो सब यहाँ आ जाते हैं। तो सेंट्रीफ्यूज करेंगे to remove the clot and blood cell, clot और ब्लड सेल को हटा देंगे। And the resulting liquid supernatant, supernatant का मतलब बताया था मैंने शायद, ये देखो यहां पर क्या हुआ, हमने बहुत तेज हिलाया इसको, या फिर ऐसे समझ लें, ऐसे समझें कि मान लो हमने एक सैंपल लिया, उसके अंदर पानी और रेत को लेकर के हिला दिया, थोड़ी देर बाद क्या होगी, रेत यहां बैठ जाएगी, ऊपर जो पानी बचेगा इस पानी को हम लोग क्या कहते हैं, सुपरनाटेंट। ये टर्म भी बार-बार आने वाला है इसके अंदर, इसलिए समझा रहा हूं। इस लिक्विड को ऊपर वाले को हम लोग क्या कहते हैं, सुपरनाटेंट। जो नीचे गंदगी बैठ गई है वो अलग हो गया, उसे हम सेट, वो कहते हैं प्रेसिपिटेट बोल देते हैं, या सेट, आ, सेटलमेंट बोल देते हैं, या सेटलिंग एलिमेंट बोल देते हैं, कुछ भी बोल देते हैं। हमारा मुद्दा है कि ऊपर जो सुपरनाटेंट है उसको सीरम बोलते हैं और इसको फिर हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं। बात समझ में आई? तो करना क्या है, हमें एक जानवर लेना है, जानवर जनरली घोड़ा होता है, ठीक है, म्यूल होता है, इसको ले लेते हैं हम, उसके अंदर इंजेक्शन लगाते हैं एंटीजन का, जो डिजीज पैदा करता है। इंजेक्शन ऐसा लगाते हैं कि वो बीमार ना हो, केवल एंटीबॉडीज पैदा हो उसके अंदर, ठीक है ना। उसके अंदर इंजेक्शन लगाया, एंटीबॉडीज पैदा होंगी, उसके अंदर से खून निकालेंगे, खून निकाल करके उसको फिर हम लोग क्लॉट कर लेंगे, जमा लेंगे, और जमाने के बाद क्या कर लेंगे, सेंट्रीफ्यूज कर लेंगे, नीचे रह जाएगा सीरम, ऊपर रहेगा, और इस सीरम से फिर हम लोग अभी प्रोसेस पढ़ेंगे, इस सीरम से फिर हम लोग एंटीबॉडीज को अपना कलेक्ट कर लेते हैं। इस सीरम से हम लोग एंटीबॉडीज को कलेक्ट कर लेते हैं, एक लिक्विड टाइप का सीरम तैयार हो जाता है, वो भी दिखाऊंगा मैं अभी, और वो फिर जिसको जरूरत होती है हम उसको दे देते हैं, ठीक है। ऐसे ही प्रोसेस हम लोग इंसान के साथ भी करते हैं, ठीक है। जिस इंसान को बीमारी हो चुकी होती है और वो ठीक हो गया तो उसके शरीर में एंटीबॉडीज होते हैं, या हम उसको इंसान को जैसे इम्यूनाइजेशन का इंजेक्शन दे रख दिया हो, है ना, जैसे कि vaccine देते हैं, उसके बाद उसकी बॉडी में एंटीबॉडीज आते हैं, तब हम उसके अंदर से निकाल लेते हैं। यहाँ पर भी इंसान को नुकसान नहीं होता है, इवन जो जानवर होता है उसको भी कोई नुकसान नहीं होता है। समझते हैं आओ।
बेटा लेक्चर थोड़ा सा लंबा होगा, मैं फिर कह रहा हूं, समझ जाओगे टॉपिक अच्छे से इसको, तो फिर क्या है चीजें याद नहीं करनी पड़ेंगी, लिख के चले आओगे मन से, ठीक है ना। अब एग्जाम्पल इसके हम बात करें, किसकी बात चल रही है, sera की। sera क्या होता है अच्छे से हमने समझ लिया, सीरम वगैरह क्या होता है। इसमें मेनली क्वेश्चन आने वाला है मैन्युफैक्चरिंग का, लेकिन अगर sera क्या है सीरम क्या है ये क्लियर नहीं होगा तो पढ़ने में मजा नहीं आएगा, ठीक है। तो ये वाला पार्ट उसमें क्या कहते हैं, जब क्वेश्चन मैन्युफैक्चरिंग का क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा तो ये पार्ट छोड़ सकते हो इतना, ठीक है ना। अब आते हैं example antisera from horse, horse, ठीक है। हॉर्स से हम लोग कौन कौन से क्या कहते हैं एंटीटॉक्सिन वो करवाते हैं। तो यहाँ पे देखो टेटनस का है, गैस गैंग्रीन का है, डिप्थीरिया का है, रेबीज का है और स्नेक विनोम। ये हम लोग यानी कि हम टेटनस पहले डालेंगे घोड़े के अंदर, उसके अंदर एंटीबॉडीज पैदा हो जाती है, निकाल लेते हैं। गैंग्रीन घोड़े को कर, करवाएंगे पहले, उसके अंदर सीरम जब एंटीबॉडीज बन जाएंगे निकाल लेंगे। इसी प्रकार डिप्थीरिया, रेबीज और snake venom. Human immune globulin यानी कि इंसान से नॉर्मल इम्यून गामा ग्लोबुलिन निकाल लेते हैं, कई बार दूसरे इंसान में कमी होती है। एंटी डी इम्यून ग्लोबुलिन निकाल लेते हैं। टेटनस भी कई बार हम इससे बनाते हैं, रेबीज का भी बनाते हैं, हेपेटाइटिस बी भी हम इससे बनाते हैं। अब कभी मार्केट में, कभी किसी बड़े हॉस्पिटल में जाओ और कभी इस टाइप का चीज देखो, ये देखो पीछे मैंने क्या दिखाई थी, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज की शीशियां दिखाई थी, और ये देखो ये है सीरम, सीरम येलोइश होता है हल्का सा, यस वही सीरम होता है, उसको बाद में थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं, उसकी आइसोटोनिसिटी मतलब पढ़ेंगे अभी हम लोग। तो ये सीरम कलेक्ट करके फाइनली ये सीरम है, ये ह्यूमन सीरम है और ये फीटल बोवाइन सीरम है, यानी कि एनिमल से निकाला हुआ है, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। तो ये सीरम की शीशियां इस प्रकार होती हैं और चढ़ा दी जाती है इंसान के अंदर <clears throat> ऐसे लेकर के इंसान को इंजेक्शन के थ्रू टाइम टाइम पे दे करके उसे उसकी बॉडी में ये डाल दी जाती है। क्लियर हो गया? तो ये कुछ सीरम होते हैं इस टाइप से। अब मेरे ख्याल से बातें समझ में आ रही होंगी। यस, ये वही सीरम है। इसमें हम लोग पाएंगे अभी कि अगर सेम स्पीसीज मान लो इंसान का इंसान में डालना है तो हम डायरेक्ट एक इंसान का सीरम लेकर के दूसरे इंसान में डाल सकते हैं, दिक्कत नहीं होती है। लेकिन जब मान लो घोड़े से निकाला है और इंसान में डालना है तो हमें थोड़ा सा उसे प्यूरिफाई करना पड़ता है, ठीक है। सब समझेंगे अभी। क्लियर है बातें? मेरे ख्याल से यहां तक बातें समझ में आ गई होंगी। सीरम क्या चीज है? जिसके अंदर एंटीबॉडीज पाई जाती है, जिसके अंदर एंटीबॉडीज पाई जाती है। देखो ये डायग्राम आया एक मजेदार, ये कुछ याद आ गया होगा, अरे ये तो पड़ा पड़ा सा लग रहा है, यही तो है एंटीबॉडीज। पढ़ा था ना क्लास ट्वेल्थ में, जो बच्चे अभी लेटेस्ट आ रहे हैं, लेटेस्ट मतलब तुरंत अभी पढ़ के आए हैं, ठीक है। तो ये पढ़ा होगा तुम लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में, एंटीबॉडीज इस टाइप की होती है। यहां पर ये इनका मुंह होता है, ये एंटीजन होता है, ये एंटीजन को यहां से पकड़ लेती हैं और मार डालती हैं, ठीक है ना। अब यहां पर एक चीज हमें समझनी थी जिसके लिए मैंने ये डायग्राम डाला है। एक फैब फ्रेगमेंट होता है, एक एफसी फ्रेगमेंट होता है। ये फैब और एफसी का टर्म कई बार आता है, तो इसको समझने के लिए मैंने यहाँ डाला है। तो देखो क्या लिख रहा है, नोट मैंने बना दिया यहाँ पर एक, समझने के पर्पज से है, जिससे कि चीजें और अच्छे से क्लियर हो जाएं, कोई भी चीज ऐसी ना रह जाए कि ये चीज पल्ले नहीं पड़ी।
The major antibody in mammalian serum is a protein. देखो एंटीबॉडी क्या है, प्रोटीन होती है। सबसे ज्यादा पाए जाने वाला जो एंटीबॉडी है एक प्रोटीन होती है कॉल्ड इम्यूनोग्लोबुलिन जी, आईजीजी, है ना। पांच प्रकार की होती है, आईजीए, आईजीई, याद आया? सबसे ज्यादा आईजीजी पाया जाता है। दिस इज वाई शेप, ये वाई शेप का होता है, ये वन मार्क्स क्वेश्चन है, मार्क कर लेंगे एंटीबॉडी का shape, shape of antibody, shape of antibody, protein about 160 के डाल्टन, ये याद करने की जरूरत नहीं है, बस इसका वेट दे दिया है किलो डाल्टन। आगे आते हैं, तो ये क्यों बता रहा हूं मैं, अब देखो होता क्या है, यही वो एंटीबॉडीज होती हैं, यही वो एंटीबॉडीज होती हैं जो सीरम के माध्यम से कलेक्ट की जाती हैं, सीरम के जरिए, घोड़े के सीरम से या इंसान के सीरम से। अब फिर कलेक्ट कर ली, अच्छी बात, तो यहां पर मैं क्यों पढ़ा रहा हूं, यहां पे इसलिए पढ़ा रहा हूं बेटा, अभी हम देखो इसको तोड़ेंगे, देखो मजा आएगा, ठीक है। अब देखो ये दिस इज अ पैसिव इम्यूनाइजेशन, तो इन पैसिव इम्यूनाइजेशन होल या तो पूरा और सेमी प्यूरिफाइड सीरम, मैंने क्या कहा, अगर सेम स्पीसीज होती है, इंसान से इंसान में डाल रहे हैं, तो हम एज इट इज पूरा का पूरा ही सीरम ट्रांसफर कर देते हैं, या कई बार थोड़ा सा सेमी प्यूरिफाइड कर लेते हैं, या दूसरी प्रजाति में डालेंगे तो प्यूरिफाई करना पड़ता है। और IgG obtain from an immune animal is injected into और फेड टू अनदर एनिमल, ठीक है ना। तो पैसिव इम्यूनाइजेशन में क्या होता है, पूरा का पूरा या सेमी प्यूरिफाइड जो इम्यूनोग्लोबुलिन होता है वो ऑब्टेन किया जाता है इम्यून एनिमल जिसको इंजेक्शन देके इम्यूनाइज कर दिया गया है, और फेड फिर दे दिया जाता है, फेड किया, किया जाता है दूसरे एनिमल को। If it is injected into an animal of the donor species, अगर ये उसी ही प्रजाति में जिससे ने डोनेट किया है सीरम, उसकी ही प्रजाति वाले एनिमल में दिया जाना है, तो then the injected antibody will simply be removed through normal catabolic process. तो हम इसको नॉर्मल कैटाबॉलिक प्रोसेस से सिंपली क्या कर लेते हैं, रिमूव करके और सीधा सीधा इंजेक्ट कर देते हैं। If IgG injected into an animal of a different species, अगर किसी और दूसरी प्रजाति में हमें इसे डालना है, it will act as a foreign antigen. अब क्या होता है, ये कैसे बिहेव करेगा, एक फॉरेन एंटीजन यानी कि एक तरह का बाहरी चीज है, हमारी बॉडी का एंटीबॉडी इस एंटीबॉडी को मारने की कोशिश करेगी। अब and trigger an immune response, और एक इम्यून रिस्पॉन्स चालू हो जाएगा। अब क्या करें, हम तो लाए थे भलाई के लिए, ये वाले एंटीबॉडी लाए थे हम भलाई के लिए। जैसे कि सपोज तुम्हें एक चीज बताऊं मैं, मान लो ये किसके हैं, हॉर्स के हैं, ठीक है ना। हमने इसको डाला किसी दूसरे में, मान लो ये ह्यूमन के हैं, जस्ट फॉर एग्जांपल समझने के लिए, सेम ही होते हैं लगभग। तो जैसे ही हॉर्स वाला ह्यूमन में जाएगा, ह्यूमन वाला इस हॉर्स वाले को बाहरी समझ के ना मारना शुरू कर देगा इस एंटीबॉडी को। जबकि हमने क्यों डाला ह्यूमन में कि किसी इंसान को, आ, सांप ने काट लिया है, तो हमने हॉर्स वाले एंटीबॉडी डाले, इंजेक्शन दिया ताकि सांप का जो जहर का असर खत्म हो, लेकिन हमारी एंटीबॉडी सांप के जहर के साथ तो लड़ी रही है, साथ साथ में इसके साथ भी लड़ना शुरू कर दिया उसने।
इसको बचाने के लिए, इसको रोकने के लिए हम लोग थोड़ी सी प्रोसेस करते हैं। इसमें क्या करते हैं, प्रोसेस करते हैं, जिससे कि ये इसको अपना ही मित्र समझे, दुश्मन ना समझे। ठीक है, तो क्या करते हैं इसमें, तो ठीक है, यहां पर क्या हुआ, फॉरेन बाहर से जो आएगा एंटीबॉडी, ये इम्यून रिस्पॉन्स ट्रिगर कर देगा, यानी कि इंसान के अंदर ये इम्यून रिस्पॉन्स इसको खाना शुरू कर देगा। Such a response will result in prompt elimination. इससे होगा क्या, ये वाले एंटीबॉडी जो इंसान वाले थे मैंने बताया था, वो क्या करेंगे, तुरंत इस वाले एंटीबॉडी को बॉडी से बाहर निकालना चालू कर देंगे, prompt elimination. It is therefore highly desirable, इसीलिए बहुत ज्यादा डिजायरेबल है to minimise the antigenicity of IgG. Antigenicity मतलब इसकी वो प्रॉपर्टी, इसकी वो प्रॉपर्टी जो इसके लिए एंटीजन का काम करेगी, यानी कि इसके अंदर कुछ ऐसा होगा जिसको ये पहचान करके दुश्मन समझेगा, that is called antigenicity. हमें वो चीज खत्म कर देनी है। उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, the simplest way of doing this is to treat IgG with protease such as papain और पेप्सिन। ये याद, याद रखेंगे, अभी आगे प्रोसेस में भी आएगा। हम लोग क्या करते हैं, एक एंजाइम होता है प्रोटीएज एंजाइम, पपाइन या पेप्सिन, उसके अंदर इस सीरम को डाल देते हैं। ठीक है, आप एक एक एंटीबॉडी को डालेंगे नहीं, सीरम के अंदर डाल देते हैं। फिर क्या होता है, these split the IG molecule. जैसे ही हम लोग डालेंगे तो ये देखो, ये, ये वाला आईजी मॉलिक्यूल था ना, पेप्सिन की प्रेजेंस में टूट गया। नीचे वाला पार्ट जो था इसको हम कहते हैं एफसी, क्रिस्टलाइजेबल होता है, यानी कि क्रिस्टलाइज हो जाता है। हम प्रोसेस के द्वारा इसे क्रिस्टलाइज करके छान के अलग कर देते हैं। केवल ऊपर वाला पार्ट बचता है जिसको कि हम लोग क्या कहते हैं, एफ ए बी टू। अब ये दो पार्ट में बंधा हुआ है। फिर आगे इसको ये वापस से और तोड़ देता है इस तरह से। भाई हमें ऊपर के ही हिस्से की जरूरत थी, क्योंकि जो ये वाला हिस्सा होता है, ऊपर वाला ग्रीन वाला पार्ट है, यही तो वो हिस्सा है जो, अ, फॉरेन पार्टिकल को पकड़ के खाता है, तो हमें इसी की जरूरत है। तो इसीलिए हम लोग कहते हैं इसे एफ ए बी। क्या कहते हैं, एफ ए बी। क्या है एफ ए बी, आओ समझते हैं अब ये। तो simplest way of doing this is treat IG with protease such as papain और पेप्सिन। ठीक है, पेप्सिन या पपाइन से हम ट्रीट कराते हैं। These split, ये मैन्युफैक्चरिंग के प्रोसेस का हिस्सा है बेटा, ध्यान रखना। These split IG molecule into two और थ्री फ्रेगमेंट, ये दो से तीन हिस्सों में तोड़ देता है। The first fragment to be cleaved off the tail of the Y. सबसे पहला हिस्सा कौन सा होता है, वाई का टेल टूटता है। This fragment can be crystallized and so is called FC, crystallization fragment. Fragment का एफ और क्रिस्टलाइजेशन का सी। ठीक है, it does not contribute to toxin of virus neutralization, जिसका कोई काम नहीं होता है टॉक्सिन को खत्म करने में या वायरस या बैक्टीरिया या बाहर के जो फॉरेन पार्टिकल्स होते हैं उनको न्यूट्रलाइज करने में, यानी कि उनको मारने में इसका कोई रोल नहीं है, तो हटा देंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। So it can be discarded, इसलिए हम इसे हटा देते हैं, छान के अलग कर दिया। और ये बल्कि उसका काम और करता था एंटीजेनिसिटी का। The rest of the Ig molecule consist of two joint arms of the Y is called FAB2. This fragment retain the antibody activity. इसके अंदर एंटीबॉडी एक्टिविटी होती है, ठीक है। Further proteolytic digestion separate this into two antigen binding fragment, ठीक है ना। आगे फिर से जो पेप्सिन वाला पार्ट होता है वो या पपेन वाला पार्ट है वो इनको फर्दर और दो भागों में तोड़ देगा, तो antigen binding fragment, antigen binding fragment FAB, ठीक है, called FAB fragment antigen binding, ठीक है। These two are functional, ये दोनों कैसे हैं, फंक्शनल हैं। Elimination of the FC region greatly reduces the antigenicity. ये जो हम एफसी को यहां से अलग कर देते हैं, ये एंटीजेनिसिटी यानी कि जो ऊपर बता रहा था मैं कि जो हमारा ह्यूमन वाला है, जैसे इसमें घोड़े वाले को डालते हैं तो इसको पहचान लेता है, ये जैसे हमने डाला इंसान के अंदर ये पहचान लिया, तो हम जब ये वाला हिस्सा ही हटा देते हैं तो अब क्या करता है ये इसको अपना दोस्त ही समझता है, फिर उतना ज्यादा अपना दुश्मन नहीं समझता है, ठीक है ना। तो एंटीजेनिसिटी बहुत कम हो जाती है। Although the smaller fragment do have shorter half life than the intact Ig. ये अलग बात है कि एक पूरा जो आईजी होता उसकी लाइफ ज्यादा बड़ी है कंपेयर टू इस छोटे वाले से, लेकिन हम तुरंत डालते हैं तो तुरंत तुरंत मान लो सांप ने काटा है, टेटनस है, कुछ भी है, तो वहां पर हमको इफेक्ट इसका तुरंत मिल जाता है। शॉर्टर लाइफ का मतलब है कि मान लो पूरा पूरा छह महीने या तीन महीने के लिए रहेगा तो ये हमारे पास केवल एक महीने डेढ़ महीने के लिए रहेगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है बातें? तो उम्मीद कर रहा हूं ये एक जो काफी आ, बड़ा पार्ट है एंटीबॉडीज का, जो बच्चों को थोड़ा सा कम समझ में आता है, वो ये पार्ट आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। ध्यान रखेंगे यहाँ पर, ये मैं यहाँ बताना भूल गया, पेप्सिन और पपैन वन मार्क्स क्वेश्चन है, ठीक है, एंटीबॉडीज को ब्रेक करने के लिए जो काम में आता है। चलें आगे, ओके, अब आते हैं प्रिपरेशन पे, ठीक है। वो जो ऊपर मैंने पार्ट समझाया वो प्रिपरेशन में ही कहीं ना कहीं यूज हो जाएगा, अभी हम देखेंगे उसको आगे। प्रिपरेशन क्या है, ह्यूमन सॉरी इम्यून, कहां जा रहे हो, okay, immune sera are preparation derived from the blood of animal, ठीक है। इम्यून sera क्या है, प्रिपरेशन जो एनिमल के ब्लड से प्रिपेयर होती है, usually horse but mules, donkey, sheep और goats are also used. Generally horse से इस्तेमाल होता है बट बाकी सब भी इस्तेमाल हो जाते हैं। सिंपल सा काम क्या करना हमें यहाँ पर, method, the neck muscle of horse are injected with toxoid. Toxoids क्या होते हैं? Toxoid वो होते हैं, अभी हम आगे पढ़ेंगे, toxoid अपने सिलेबस में भी है। Toxoid वो होते हैं जो हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है और एंटीबॉडी बनाना हमारी बॉडी स्टार्ट कर देती है, ठीक है। यानी कि toxoid होते हैं टॉक्सिन्स, क्या होते हैं? टॉक्सिन्स, जो बैक्टीरिया या वायरस अपने अंदर से निकालता है ड्यूरिंग मेटाबॉलिज्म, ड्यूरिंग मेटाबॉलिज्म, ठीक है ना। तो Toxoid for a few minute to several month. कुछ मिनट से लेकर के हम लोग कई महीनों तक हम toxoid को इंजेक्ट कर सकते हैं बार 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 बार, जिससे कि उसके बॉडी के अंदर एंटीबॉडी बनती रहे। The first dose is not more than 5 M L, पहली डोज 5 एम एल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, and increase to 600 M L to get satisfactory antitoxin. अब समय के साथ जब हम उसका ब्लड निकालते रहते हैं ना, तो हमें ब्लड डोज बढ़ानी पड़ती है। तो घोड़े के अंदर शुरुआत में 5 एम एल और धीरे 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 जो एक पूरा समय सीमा होती है 600 एम एल तक हम एंड उसको इंजेक्ट कर सकते हैं। कब तक करेंगे? जब तक कि antitoxin titre get satisfactory antitoxin titre. Antitoxin मतलब हमारे पास एंटीबॉडी है, ठीक है, और टाइटर मतलब जब तक कि ब्लड में हम डोज क्यों बढ़ा रहे हैं, जिससे कि ब्लड के अंदर एंटीबॉडी की जो कंसंट्रेशन है वो पर्याप्त मात्रा में मिले। हम जब ब्लड निकाल रहे हैं, ऐसा ना ब्लड तो निकाल रहे हैं, थोड़ी बहुत एंटीबॉडी मिल रही है तो फायदा क्या होगा। तो टाइटर एक तरह का कंसंट्रेशन है, एंटीबॉडी कंसंट्रेशन, पूरा वर्ड ये दर्शाता है यहाँ पर, ठीक है ना। 8 litre of blood is withdrawn, जब ये लगा देंगे इंजेक्शन उसके बाद हम लोग 8 लीटर ब्लड निकालेंगे उससे फ्रॉम द जुगुलर वीन। बेटा 1 मार्क्स क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये। घोड़े की जुगुलर वीन से हम लोग इसको यहाँ पे इंजेक्ट करते हैं, जैसे कि हम लोग ब्लड डोनेट करते हैं ना, निकालते हैं, वैसे घोड़े की उससे निकालते हैं into the bottles containing anticoagulant. उन बोटल्स में निकालते हैं, उसके अंदर ऑलरेडी क्या मौजूद होता है, एंटीकोगुलेंट पड़ा हुआ है। शुरुआत में हम ब्लड को जमने नहीं देते, क्योंकि पहले तो जमा करना है ना, फिर प्रोसेस के लिए बाद में आगे लेके जाएँगे, ठीक है। Repeat the bleeding twice for next eight days after the after that rest for 10 days. अगले 8 दिनों में 2 बार खून निकालेंगे, 8-8 लीटर, फिर 10 दिन का घोड़े को रेस्ट देंगे, खिलाएँगे पिलाएँगे बढ़िया से। भाई मैंने क्या कहा, उसको नुकसान भी नहीं करना है ना हमें, ठीक है। Give a short course of antigen to stimulate further antibody. फिर हम क्या देंगे, छोटा सा कोर्स एंटीजन का, यानी कि जो toxoid दिया था वो फिर से हम देंगे, जिससे कि उसकी बॉडी में फिर से एंटीबॉडी डेवलप होना शुरू हो जाए। रिपीट 3 ब्लीडिंग, वापस से हम 3 ब्लीडिंग यानी 3 बार खून निकालेंगे, फिर रेस्ट देंगे, कोर्स ऑफ एंटीजन, फिर एंटीजन देंगे, and continue bleeding till animal stop. और तब तक उसे ब्लीडिंग यानी खून निकालते रहेंगे जब तक कि animal stop producing the satisfactory antitoxin titre, usually 4 to 5 courses. और एक समय के बाद क्या होता है, उसके ब्लड से उतनी ज्यादा मात्रा में एंटीबॉडीज हमें मिलती नहीं है। जब जैसे मान लो हमें कुछ कंसंट्रेशन चाहिए था उससे कम होता है, फिर हम उसको इंजेक्शन देना बंद कर देते हैं, छोड़ देते हैं फिर उसे। तो ये एक सीरीज में होता है, इस प्रकार से होता है कि घोड़े को नुकसान ना हो। जैसे कि हम लोग क्या ब्लड डोनेट करते हैं, हमारा नुकसान नहीं होता है, ठीक उसी प्रकार से, ठीक है। अब खून निकाला जा चुका है। Store the collected blood in refrigerator till cells are settled. Refrigerator में रख देंगे, सेल्स नीचे बैठ जाएँगे, जैसे मैंने बताया था खून को रख दिया है तो यहाँ सेल्स नीचे बैठ जाएँगे, ठीक है। Now plasma is siphoned off, जो ऊपर प्लाज्मा आ जाता है उसको सिफोन्ड ऑफ, पंपिंग मशीन होती है, खींच लेते प्लाज्मा पूरा ऊपर वाले प्लाज्मा को। And calcium chloride is added to induce clotting. जो ऊपर का प्लाज्मा था हमने खींच लिया और फिर क्या डाल दिया, कैल्शियम क्लोराइड, जिससे कि बाकी वाले खून में क्या हो जाएगी, क्लॉटिंग हो जाएगी। Clot is separated from the serum by filtration. Clot को सीरम से अलग कर देते हैं, किससे, फिल्ट्रेशन के द्वारा। अब क्या हो रहा है, अब समझो, ब्लड प्लाज्मा या serum can be sterilised by filtration and dispensed for use, ठीक है ना। जो ब्लड का प्लाज्मा है या सीरम है उसको स्टरलाइज कर सकते हैं फिल्ट्रेशन के द्वारा और डिस्पेंस आगे यूज करने के लिए भेज देंगे उसे। But it is preferable to fractionate. एक तरीका तो ये है। अच्छा, ये सारे काम कहाँ हो रहे हैं ऊपर वाले? ये सारे काम साइंटिस्ट लोग लैब में हो रहे हैं। समझ, बड़ी बड़ी लैब होती है, वहाँ साइंटिस्ट जो डॉक्टर्स होते हैं वो काम करते हैं। फिर क्या कह रहा है ये, उसको फिल्टर कर लिया, फिर डिस्पेंस फॉर यूज, फिर ये आगे कंपनी में भेजा जाता है। कंपनी वहाँ पे फिर इसको मैन्युफैक्चर करती है। दो पार्ट होते हैं यहाँ पर, एक पार्ट साइंटिस्ट डॉक्टर के द्वारा किया जाता है, नस वस में निकालना, भाई वो तो आ-, आम आदमी तो कर नहीं सकता उसको। फिर वहाँ से जो प्रोडक्ट हमारा बन जाता है उसको फिर आगे हम फैक्ट्री से भेज देते हैं। जनरली होता क्या है, फैक्ट्री के बगल में ही लैब रहती है, वहीं पे सारा काम होता है जनरली, ठीक है ना। Filtration and dispense for use, but it is preferable to fractionate it to separate the immune globulin. अब होता क्या है, कह रहा है कि एक तो तरीका है कि स्टरलाइज कर रहे हैं, लेकिन हम लोग कोशिश ये करेंगे, ये ज्यादा बेटर होता है कि हम उसे फ्रैक्शनेट कर लें। फ्रैक्शनेट मतलब तोड़ लें। सीरम के अंदर भी जो सीरम हमें यहाँ मिला है ना, सीरम, इसके अंदर भी हमें ग्लोबुलिन, एल्बुमिन है ना, दो तीन तरह की प्रोटीन पाई जाती हैं। जब हम उसे फ्रैक्शनेट कर लेंगे तो वो सारी की सारी प्रोटीन्स अलग हो जाती हैं, हमें केवल हमारा जो इम्यून ग्लोबुलिन है वो केवल रह जाएगा, बाकी सब छटके अलग हो जाता है। फ्रैक्शनेट कहा गया। It to separate the immune globulin, immune globulin हमने अलग कर लिया, बाकी जो ग्लोबुलिन थे, एल्बुमिन थे, उनको सबको अलग कर दिया। This is done by fractional precipitation of the plasma by the addition of ammonium sulphate. Mark करेंगे बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन। जो हम फ्रैक्शनेट करते हैं उसमें हम अमोनियम सल्फेट डालते हैं, एक एक पार्ट जो होता है ग्लोबुलिन का वो प्रेसिपिटेट हो, होता रहता है, अलग होता रहता है। हमारा जो इम्यून ग्लोबुलिन काम का होता है उसे हम अलग कर लेते हैं। Now the globulin fraction, जो ग्लोबुलिन फ्रैक्शन हमें यहां मिला है, recovered and treated with pepsin. अब हम इसको यहां पर पेप्सिन से ट्रीट करेंगे, यानी कि ऊपर वाला पार्ट ये हमने पेप्सिन से ट्रीट किया था यहां पर, इसको हम पेप्सिन से ट्रीट करेंगे जिससे कि हमारा ये वाला पार्ट कट जाए और ये वाला पार्ट अलग हो जाए। अब आपको समझ में आ रहा होगा ये मैंने क्यों समझाया, ठीक है। हम उसे किससे ट्रीट करेंगे, पेप्सिन से, to yield refined immune product. अब रिफाइंड हो गया, एकदम प्योर, सिर्फ हमें जो चीज चाहिए थी केवल वही चीज मिल रही है, कंटेनिंग द फैब फ्रेगमेंट। अब बहुत से, अब मैं डायरेक्ट यहां पढ़ा था तो आप लोगों को फैब फ्रेगमेंट समझ में नहीं आता, अब क्लियर होगा फैब फ्रेगमेंट्स क्या होते हैं, ठीक है ना। Okay, the antibody content of the refined product is determined. कह रहा जो एंटीबॉडी होता है कंटेंट का रिफाइंड प्रोडक्ट को हम उसे डिटरमाइन करते हैं कितनी एंटीबॉडी है उसके अंदर पर एमएल, ठीक है ना। द प्रोडक्ट इज डाइल्यूटेड, फिर हम उसे डाइल्यूट करते हैं to the required concentration and transfer into ampoule. और फिर हम उसको क्या करते हैं, जितना कंसंट्रेशन चाहिए होता है उतना बना करके कि कितना कितना दिया जाएगा बच्चे को, बूढ़े को, उसके हिसाब से अलग अलग तैयार करते हैं और फिर एम्पूल में ट्रांसफर कर देते हैं।
टू और मोर मोनोवैलेंट, अब क्या कर सकते हैं हम लोग, टू और मोर मोनोवैलेंट है ना, मोनोवैलेंट पॉलीवैलेंट बताया था मैंने अभी। मोनोवैलेंट इम्यून sera में भी ब्लेंडेड, दो और दो से ज्यादा अलग अलग एंटीबॉडीज वाले उसको मिक्सअप करके पॉलीवैलेंट बना देंगे, यानी कि मल्टीवैलेंट इम्यून सीरम हमारा बनके तैयार हो जाएगा। सॉरी, मोनोक्लोनल और पॉलीक्लोनल पढ़ा था। वैसे ही यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, मोनोवैलेंट इम्यून, मोनोवैलेंट sera मतलब जिसके अंदर एक ही प्रकार की एंटीबॉडी होगी, और मल्टीवैलेंट मतलब जिसके अंदर कई प्रकार की एंटीबॉडीज होंगी। तो हम लोग दो तीन प्रकार के sera को मिक्स करके मल्टीवैलेंट सीरम तैयार कर सकते हैं। सिंपल हो गया। And this is the important, आपको ये याद करना है। ये सीधा जो मेथड है प्रिपरेशन है, सीधा पाँच नंबर में आएगा आपका, ठीक है, याद रखें। sera का प्रिपरेशन आएगा तो सीधा पाँच नंबर में आएगा। ये स्टेप आपको लिख के आने हैं। उम्मीद है सारी चीजें समझ में आ गई होंगी अब ये, ठीक है। आगे आते हैं ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन्स। अभी हमने हॉर्स से बना लिया, थोड़ा सा ह्यूमन की बात कर लें, ठीक है। यहां पर एक वर्ड आने वाला है प्लाज्मा फेरेसिस। क्या वर्ड आने वाला है? प्लाज्मा फेरेसिस। क्या होता है ये? तो ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन्स यानी कि उसका सोर्स क्या होता है? इंसान होता है। देखो मैं यहाँ पर समझाया भी था इसको उस समय स्टार्टिंग में कि इंसान से खून लिया जाता है, फिर यहाँ पर एक मशीन लगी होती है, यानी कि इसको हम प्लाज्मा सेपरेटर कहते हैं। यहाँ से प्लाज्मा अलग हो जाता है, ब्लड यहाँ से निकल के डायरेक्ट वापस इंसान की बॉडी में डाल दिया जाता है। केवल यहाँ से क्या अलग कर लिया गया है? प्लाज्मा। फिर ये रियो फिल्टर होता है या प्लाज्मा फिल्टर होता है, यहाँ से हम लोग एंटीबॉडीज वगैरह जो होता है अपना आगे प्रोसेस करके ले जाते हैं। अगर इंसान से इंसान में डालना होता है कई बार डायरेक्ट डाल देते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना। ब्लड होता है जिसका ब्लड ग्रुप देखा जाता है, प्लाज्मा का फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसको हम चाहें तो आगे जाके और प्यूरिफाई कर सकते हैं। तो बहुत से ऐसे डोनर होते हैं जिस तरह से ब्लड डोनेट करते हैं वो अपना प्लाज्मा डोनेट करते हैं। प्लाज्मा का डोनेट करने से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर है बातें? ये जो इंसान की बॉडी से इस तरह से प्लाज्मा निकाला गया है बेटा, अगेन वन मार्क्स क्वेश्चन, plasmapheresis, इसको हम लोग क्या कहते हैं? प्लाज्मा फेरेसिस। तो ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन का सोर्स खुद ह्यूमन ही होगा, जाहिर सी बात है। Human immunoglobulins are preparation of the immunoglobulins, ठीक है। प्रिंसिपली आईजीजी, मेनली हम आईजीजी को ही निकालते हैं सब class, data present in human blood, जो कि ह्यूमन ब्लड में मौजूद होता है उसको हम इस तरीके से निकालते हैं। They are derived from the plasma of donated blood, जो ब्लड डोनेट होता है उसके प्लाज्मा में मौजूद होते हैं, and plasma obtain by plasmapheresis, और ये प्लाज्मा हम लोग प्लाज्मा फेरेसिस की हेल्प से बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, इम्यूनोग्लोबुलिन जो ब्लड में मौजूद है प्लाज्मा फेरेसिस की हेल्प से हम उसे बाहर निकाल ले रहे हैं। फिर क्या कह रहा है ये, specific immunoglobulins that is immunoglobulins with the high titre of a particular antibody. ये थोड़ा सा लैंग्वेज समझना, हमको अगर कोई खास इम्यूनोग्लोबुलिन चाहिए तो हम उसी प्रकार का क्या करते हैं, उसके अंदर इम्यूनाइज करेंगे इसको, उसी प्रकार का हमें इम्यूनोग्लोबुलिन मिलेगा जो कि हाई टाइटर, जिसका कंसंट्रेशन हाई होता है, ठीक है। Of a particular antibody are usually, uh, prepared from smaller pool of plasma obtained from individual who have suffered recent infection or who have undergone recent immunization and who has thus have high titer of, यानी तो सिंपल सी कहानी क्या बता रहा है, यहाँ पे एक वर्ड इस्तेमाल हुआ है स्मॉलर पूल। पूल का क्या मतलब है कि एक इंसान के अंदर से प्लाज्मा निकलता है पर्याप्त नहीं होता है। मान लो पांच या दस, है ना, पांच या दस ह्यूमंस के अंदर से निकाल करके एक प्लाज्मा इकट्ठा किया गया, ठीक है, एक लीटर आधा लीटर जो भी इकट्ठा किया गया, ये जब इकट्ठा हुआ है इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मा पूल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम लोग, प्लाज्मा पूल। जब तीन चार लोगों से मिल करके जो, या आठ दस लोगों से मिल करके, या मान लो कुछ लोगों से मिल करके जो प्लाज्मा इकट्ठा होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्लाज्मा पूल, ठीक है। तो अब वो क्या कह रहा है, आ, ठीक है, specific immunoglobulin that is immunoglobulin with high titre. कह रहा है कि जो खास इम्यूनोग्लोबिन चाहिए जिसका कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा होता है किसी खास एंटीबॉडी का, उसको प्रिपेयर करते हैं स्मॉलर पूल्स ऑफ प्लाज्मा। इस प्लाज्मा का छोटे छोटे पूल से जो हमने इसे पांच पांच दस लोगों को इकट्ठा किया, ऑब्टेन्ड फ्रॉम इंडिविजुअल्स, जो कि अलग अलग लोगों से इकट्ठा किया जाता है, who have suffered recent infection, जिनको हाल ही में इन्फेक्शन हुआ हो, या who have undergone recent immunization, या उनको हाल ही में इम्यूनाइज किया गया हो, इंजेक्शन देकर के उसे इम्यूनिटी क्रिएट की जाती है जो, and who has does have high titre, जिसकी वजह से या तो इन्फेक्शन हुआ उसकी वजह से, या हमने उसको इम्यूनाइज किया है उसकी वजह से, उसके अंदर हाई टाइटर, हाई टाइटर मतलब कंसंट्रेशन ज्यादा है किसी पर्टिकुलर एंटीबॉडी का, हम वो एंटीबॉडीज उनके अंदर से निकालने की कोशिश करते हैं। Each contribution of plasma to a pool is tested, जो जो यहां पर कंट्रीब्यूट कर रहा है पांच से दस लोग, हर एक का प्लाज्मा पहले टेस्ट किया जाता है प्रेजेंस ऑफ हेपेटाइटिस बी, उसको हेपेटाइटिस बी का इंफेक्शन तो नहीं है। सरफेस एंटीजन यानी कि hepatitis B surface antigen for antibodies to human immunodeficiency virus, इसकी एंटीबॉडीज, क्योंकि एचआईवी को टेस्ट तो कर नहीं सकते, उसकी एंटीबॉडीज होती है जिसको हम चेक करते हैं एचआईवी की। अगर एचआईवी की एंटीबॉडीज ब्लड में मौजूद है तो हम मानते हैं कि उस इंसान को एचआईवी है, तो इसकी टेस्टिंग होती है। And for antibodies to hepatitis C virus, ये तीन की चीजें, तीन चीजें पक्का चेक की जाती हैं क्योंकि ये खतरनाक है, इनसे मौत हो सकती है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो इस प्रकार से हम लोग ह्यूमन इम्यूनोग्लोबुलिन तैयार कर रहे हैं। अच्छा, इसमें आगे प्रोसेस लिखना चाहोगे तो वही सेम प्रोसेस आ जाएगी, क्लॉट किया, उसको अलग किया, फ्रैक्शनेट किया, वो सेम प्रोसेस यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। वैसे जरूरत पड़ती नहीं क्योंकि इंसान का हम इंसान में डालते हैं, ठीक है, इंसान का जानवरों में नहीं डालते, लेकिन जानवरों से लेकर के हम इंसान में डाल सकते हैं। क्लियर है बातें? अब हमारे पास पार्ट स्टार्ट होता है vaccine, ठीक है, क्लियर है यहां तक बातें? पानी में रखा हो बगल में, पी लो फटाफट, मुंह धुल लो, vaccine स्टार्ट कर रहे हैं, मजा आने वाला है इसमें भी। ओके, फटाफट पांच मिनट का ब्रेक, फटाफट फिर स्टार्ट करते हैं इसे। ओके ओके स्टार्ट करें। पी लिया पानी वानी, पी लिया, चाय नाश्ता कर लिया, <laughs> आ जाओ, ठीक है ना। दो पार्ट में सोच रहा था इसे बनाने के लिए, लेकिन फिर दो पार्ट में मजा नहीं आता क्योंकि एक ही सीक्वेंस में चल रहा है, तो थोड़ा सा लेंदी है, देख लेते हैं इसे। अच्छा, जिन बच्चों को लगता है कि नहीं एक बार में नहीं करना तो यहाँ पॉज कर लें, यहाँ से वीडियो बाद में देख लें, ठीक है ना। स्टार्ट करते हैं। Vaccines इस वर्ड से हम सब लोग अच्छे से वाकिफ हैं, हम सबको vaccines लगी भी हैं, है ना। क्या होती है vaccine? तो vaccine अब देखो यहाँ पर क्या है, अब तो जो पार्ट हम ऊपर पढ़ रहे थे sera का, ठीक है ना, उसमें क्या होता था कि एंटीबॉडीज दी जाती थी। vaccine क्या होता है, vaccine में हम लोग जो ऑर्गेनिज्म जिसकी वजह से इन्फेक्शन होता है वही ऑर्गेनिज्म शरीर में डाल दिया जाता है। वो हमारा इम्यून सिस्टम क्या करता है, उसे पहचान करके एंटीबॉडी बनाता है खुद हमारा सिस्टम। और हमारी बॉडी में एक खास तरह के सेल्स पाए जाते हैं, मेमोरी सेल्स, वो उस एंटीजन को पहचान लेते हैं। भविष्य में अगर अब वो कभी भी आया, क्योंकि vaccine में तो हम लोग क्या करते हैं, दो टाइप से इस्तेमाल करते हैं, या तो इनएक्टिवेटेड या अटेन्यूटेड होता है। अटेन्यूटेड का मतलब होता है वीक, जो हमारे बॉडी में जब डालते हैं तो इतना कमजोर होता है तो हमारी बॉडी का सिस्टम पहचान तो लेता है और ये वीक वाला कुछ हद तक फैलने की कोशिश भी करता है, लेकिन उससे पहले हमारा सिस्टम उसे मार मूर के खत्म कर देता है। और एक होता है किल्ड। किल्ड में क्या है, मरे हुए हैं, लेकिन मरे हुए होने के बावजूद हमारे बॉडी के अंदर क्षमता है कि इस मरे हुए को पहचाने और एंटीबॉडी बनाए इस मरे हुए को ही मार मूर के बाहर निकालने के लिए, ठीक है। तो मरा हुआ फैलेगा नहीं। तो इस प्रकार से दो चीजें होती हैं और ये वाला अटेन्यूटेड वाला ज्यादा कारगर रहता है, ठीक है। तो vaccine हम सबको लगा है, ये दो छोटी सी प्रोसेस सबको पता भी होंगी। अब देखते हैं आज के टाइम का जो मॉडर्नाइजेशन हो गया है, यहाँ vaccine ने क्या रूप ले लिया अपना। बात समझ में आ रही है? vaccine अब आजकल कहाँ चली गई है, जेनेटिक इंजीनियरिंग के पास, पास यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाई की जा रही है आजकल। तो शुरुआत करते हैं vaccine को। Vaccine is a biological preparation. कैसी प्रिपरेशन है? बायोलॉजिकल, क्योंकि इसके अंदर लिविंग थिंग्स होते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, तो बायोलॉजिकल प्रिपरेशन है that consist of either a whole organism, यानी कि होल, अटेन्यूटेड हो या किल्ड हो, दोनों में पूरे पूरे होते हैं, या अधमरे होते हैं, मरे हुए होते हैं, और आ पार्ट ऑफ इट, या हम लोग कई बार उसका ना कोई पार्ट ले लेते हैं, उसके बॉडी का प्रोटीन ले लेंगे, उसकी बॉडी का पॉलीसैकेराइड ले लेंगे और उसको लेकर के बना देते हैं। क्योंकि हमारा जो सिस्टम होता है कई बार ऑर्गेनिज्म को नहीं पहचानता है, ऑर्गेनिज्म से जुड़े हुए कुछ प्रोटीन या पॉलीसैकेराइड को पहचान लेता है, तो हम उसको डालकर भी vaccine बना लेते हैं। तो इसीलिए बोला हुआ है part of it against which immunization must be achieve, जिसके खिलाफ हमें इम्यूनाइजेशन अचीव करना है। तो vaccine are given as injection, जिसको हम शॉट्स भी कहते हैं, liquid, pills, nasal spray that you take. तो है ना, अब आजकल तो तुमने देखा होगा सर ये भी होता है कि होता सब है, ठीक है। इंजेक्शन और लिक्विड ओरल आजकल ज्यादा चलता है, ठीक है। That you take to teach your body, अब आप अपनी बॉडी को सिखा रहे हैं, immune system to recognise and defend against harmful germs, कि हमारी बॉडी को हम सिखा रहे हैं vaccine डाल करके, देखो ये वाला कीटाणु है, तुम्हें इसे पकड़ना है, जब भी भविष्य में आएगा और मार डालना है, ठीक है, टीच कर रहे हो तुम इसको, ठीक है। तो लिखने का तरीका है, तो अपनी भाषा में लिख सकते हो इसको। For example there are vaccine to protect against disease caused by virus, जैसे कि कोविड नाइन्टीन या फ्लू होता है, इसके ये वायरल के क्या कहते हैं बीमारियां हैं, और इसके लिए हमने vaccine तैयार कर ली है, ठीक है। बैक्टीरिया के डिजीज जैसे कि टेटनस है, डिप्थीरिया है, पर्टुसिस है, इसके खिलाफ भी हम लोगों ने vaccine अपनी तैयार कर ली है। Okay, vaccine provide active immunity. बेटा मार्क करेंगे वन मार्क्स क्वेश्चन के लिए, जो vaccine होती हैं ये क्या करती हैं, एक्टिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाती हैं as they stimulate the immune system, क्योंकि ये हमारे इम्यून सिस्टम को ही एक्टिवेट कर देती हैं और हमारा इम्यून सिस्टम एंटीबॉडी बनाना शुरू कर देता है, ठीक है। अब यहां पर ठीक है टी सेल्स बनाता है, टी सेल ध्यान रखें इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट कर रहा है जिससे कि वो टी सेल्स बनाना शुरू करता है। अब यहां पे कुछ थोड़ा सा कई बार क्वेश्चन आ सकता है कुछ इतिहास के बारे में, बहुत ज्यादा नहीं, दो चार चीजें, जैसे कि नाइन, सेवनटीन नाइंटी सिक्स में जो English physician scientist Edward Jenner है ना, जिन्होंने खोज की थी इसकी, तो यहाँ पूरी कहानी लिख दी है मैंने ताकि आप लोगों को समझ में आए कि उसने क्या किया था कि आठ साल का बच्चा जो था, ठीक है, James Phipps with matter from cowpox sore. Cowpox sore का मतलब है काउपॉक्स का जो फोड़ा फुंसी टाइप का होता है ना, वहां से निकाल करके उसे थोड़ा प्यूरिफाई वगैरह कर कुरा करके, ठीक है, आठ साल के बच्चे के अंदर इंजेक्ट कर दिया था और प्रूव किया कि proving that inoculating a person with cowpox pus, pus क्या होता है, वही होता है ना जब फोड़े फुंसी में पस सा चला जाता है, can create small pox immunity, कि जो हम लोग, क्योंकि जो काउपॉक्स का पस था वहां पे क्या होगा, पस क्या होता है, मरी हुई चीजों का होता है, वो उसने उस बच्चे में डाल दिया तो बच्चे के अंदर स्मॉल पॉक्स इम्यूनिटी क्रिएट हो गई। तो ये उसने दिखाने के लिए फाइनली उस समय ऐसा किया कि उस समय जो तरीका था उससे उसने दिखाया। फिर 1879 में एक फ्रेंच बायोलॉजिस्ट थे लुइस पास्चर, ये दो नाम आप पक्का याद रखेंगे, एडवर्ड जेनर, सबसे पहले उन्होंने vaccine की खोज की, develop technology to attenuated vaccine, ठीक है, यहां पर तो एक तरह से कह सकते हैं मरा हुआ था पस के अंदर, अटेन्यूएटेड vaccine, लाइव जिंदा vaccine को डालने का तरीका, यानी कि यूज वीकेंड vaccine, वो लुइस पास्चर ने किया था। तो ये कुछ है हमारे पास चीजें। 1885 में एक स्पेनिश फिजिशियन थे जैमे फेरेन, डेवलप से कोलरा vaccine, सबसे पहले इन्होंने कोलरा vaccine प्रोड्यूस करी थी, first against bacterial disease, bacteria disease के खिलाफ सबसे पहली vaccine कोलरा vaccine थी। एटीन, आ, 1957 में पोलियो vaccine आई जो कि अब पूरी दुनिया में अवेलेबल है। 1971 में combination of measles mumps rubella MMR vaccine release हुई after the individual vaccine were release in 1963, 67 and 69। यानी कि शुरुआत में 63 में मीजल्स के खिलाफ आया था, 67 में मम्स के खिलाफ vaccine बनी थी और 69 में रुबेला के खिलाफ बनी थी। और फिर बाद में अलग-अलग vaccine ना देकर के एक साथ ही vaccine देने का ट्रेंड चालू हुआ और 1971 में एक कॉम्बिनेशन बन के आया एमएमआर। ठीक है, नाउ 1990 से scientist begin exploring how to simplify vaccine using mRNA.
मतलब तौर तरीके जीन्स, जेनेटिक जीन्स पे चले गए अब ये लोग, ठीक है ना। और वही जीन्स का तरीका कोविड नाइनटीन में भी इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं इसको, आप समझते हैं थोड़ा सा, आगे आते हैं, टाइप्स ऑफ vaccine पढ़ते हैं। तो टाइप्स ऑफ vaccine में दो तो मैं समझा ही चुका हूं, उसमें से वही पहला वाला है लाइव अटेन्यूएटेड, जिंदा कीटाणु, और अटेन्यूएटेड मतलब उसे अधमरा कर दिया गया है, वीक कर दिया गया है, ठीक है। These are preparation of live bacteria, virus या अदर डिजीज कॉजिंग एजेंट। ये प्रिपरेशन होती है, इसमें बैक्टीरिया, वायरस या दूसरी डिजीज कॉजिंग एजेंट हो सकते हैं जो कि वीक कर दिए गए हैं, which are attenuated, weakened traditionally by repeated culture in the laboratory. बार बार उसको कल्चर ग्रो करवाते हैं लैब में, जिससे कि वो वीक पड़ जाता है। द वायरुलेंस प्रॉपर्टी, वायरुलेंस मतलब जो डिजीज पैदा करने की क्षमता होती है उसे वायरुलेंस प्रॉपर्टी कहते हैं वायरस की, आर रिड्यूस, वो काफी हद तक कम हो जाती है, so that it does not cause disease in healthy individual. कि अब वो वायरस, जब ये वायरुलेंस प्रॉपर्टी उसकी रिड्यूस कर गई है, कम कर गई है, ऐसा वायरस जब हमारी बॉडी में अटैक करेगा तो लक्षण तो आएँगे, लेकिन वो पूरी तरीके से पनप नहीं पाता है, हमारा इम्यून सिस्टम उसको जाकर के खा पी के मार डालता है, ठीक है। तो वायरुलेंस मतलब उसका डिजीज पैदा करने की क्षमता। द अटेन्यूएटेड vaccine, ठीक है, यानी कि अब यहाँ पे वायरस को अटेन्यूएट कर दिया गया, वीक कर दिया गया, multiplies to a limited extent, वो हमारी बॉडी में जाके बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई भी नहीं कर पाता है इन होस्ट टिश्यू, होस्ट मतलब जिसके अंदर डाला गया है वो, and induces an immune response like wild virus infection. Wild मतलब जैसे कि एक आम वायरस, यानी कि एक बिना अटेन्यूएट किया हुआ वायरस जो इन्फेक्शन फैलाता है, और इन्फेक्शन तो नहीं फैला पाता उस प्रकार से, लेकिन एक वाइल्ड वायरस जिस प्रकार से हमारा इम्यून सिस्टम को जगाएगा, ठीक उसी प्रकार ये अटेन्यूएटेड वायरस भी हमारे इम्यून सिस्टम को जगा देता है जाकर के। Live vaccine are generally very effective and induce long lived immunity, ये काफी इफेक्टिव होता है और लॉन्ग लिव्ड, जब तक जिंदा है तब तक इम्यूनिटी बनी रहती है। Measles, mumps, rubella, varicella, rotavirus, tuberculosis के खिलाफ बीसीजी, ये अब vaccine आ चुकी हैं, ठीक है। लाइव हो गया, देन इनएक्टिवेटेड vaccine, यानी कि हमें किल्ड, मार दिया गया है। Killed vaccine are suspension of bacteria, यहाँ पे क्या मरे हुए बैक्टीरिया का सस्पेंशन तैयार कर देते हैं, बैक्टीरिया का, वायरस का या किसी अदर पैथोजेनिक एजेंट का, डेट हैव बीन किल्ड, जिसको मारा जा चुका है हीट के द्वारा या disinfectant such as phenol, ethanol और फॉर्मेल्डिहाइड, ये मार्क कर लेंगे, फिनॉल, इथेनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड, इसके द्वारा हम उसको पहले मार देते हैं। मैंने क्या बताया था कि मरे हुए को भी हमारी बॉडी पहचान लेती है और इम्यून सिस्टम हमारा जाग जाता है, ठीक है। तो यहां से हमें खतरा नहीं होता है इन्फेक्शन का बिल्कुल भी। इस केस में क्या होता है, यहां पर बड़ा लास्ट स्टेज में बहुत चेक किया जाता है कि जो लाइव जिंदा बना रहे हैं हम लोग, उसके अंदर ऐसा तो नहीं कोई ऐसा जिंदा रह गया है कि वो इन्फेक्शन करने में सक्षम हो, ये भी चेक करना पड़ता है। यहाँ पे, यहाँ पे ऐसा चेक करने की जरूरत नहीं पड़ती है। Generally these organism remains intact and whole, ये आमतौर पे जो ऑर्गेनिज्म होते हैं पूरे के पूरे होते हैं, और सजे हुए होते हैं, सिर्फ मरे हुए होते हैं, इतना अंतर होता है। They generate an immune response, ये इम्यून रिस्पॉन्स को जनरेट करते हैं, but can not cause an infection, but किसी प्रकार का इन्फेक्शन नहीं करते हैं, बिकॉज दे आर डेड, क्योंकि ये मर चुके हैं, एंड कैन नॉट रिप्रोड्यूस। तो बात समझ में आ गई, क्योंकि ये पूरी तरीके से मर चुके हैं तो किसी प्रकार का इन्फेक्शन तो नहीं फैलाएंगे, लेकिन हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम अभी भी इनको रिकॉग्नाइज करके इम्यूनिटी प्रोड्यूस करने की क्षमता रखता है। Example polio, typhoid, pertussis, cholera, plague और रेबीज। क्लियर है? ओके, पोलियो दोनों प्रकार से होता है, देखेंगे हम। पोलियो हमारा इनएक्टिवेटेड भी होता है और एक्टिवेटेड भी होता है। क्लियर है? तो पोलियो दोनों के अंदर आ सकता है। आ, सब यूनिट vaccine, सब यूनिट मतलब कि पार्ट, उसका कोई हिस्सा। These vaccines are use only specific pieces of the germ. Germ का, उस कीटाणु का कोई खास हिस्सा इस्तेमाल करते हैं, सच एज उसका कोई प्रोटीन इस्तेमाल कर लेंगे, उसकी कोई शुगर इस्तेमाल कर लेंगे, उसकी कोटिंग, उसके ऊपर केसिंग जो जैसे कि आरन, आ, वायरस के ऊपर की कोटिंग होती है उसका इस्तेमाल कर लिया जाता है। These vaccine इवोक, इवोक मतलब जगह देते हैं immune response only to the component और कंपोनेंट्स। ये जो इम्यून सिस्टम होता है ना, जिस कंपोनेंट को हमने डाला होता है उसी कंपोनेंट के खिलाफ इम्यून सिस्टम को जगाते हैं। यानी कि जब पूरा का पूरा मान लो जर्म्स, बैक्टीरिया, वायरस हमारी बॉडी में जाएगा तो इम्यून सिस्टम उस पूरे को नहीं पहचानता, केवल उस बैक्टीरिया वायरस के साथ जो ये वाला प्रोटीन या कोई कंपोनेंट जुड़ा हुआ था, हमारा इम्यून सिस्टम उसको पहचान लेता है और फिर उसको मारना शुरू कर देता है। ठीक है, thus induce response that is more specific and effective. इस प्रकार से क्योंकि वो कंपोनेंट होता ही होता है उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अंदर, तो ये एकदम स्पेसिफिक हो जाता है और उसी को टारगेट करता है हमारा immune system. Require multiple dose for long term immunity, यहाँ पे मल्टीपल डोज की जरूरत पड़ती है। एग्जांपल क्या है, Haemophilus influenzae type B, Neisseria meningitis, hepatitis B etcetera, है ना। कई सारे एग्जांपल है यहाँ पर। आगे आते हैं कॉन्जुगेट। कॉन्जुगेट मतलब होता है जोड़, जोड़। कॉन्जुगेट का मतलब क्या होता है, जोड़। जोड़ मतलब हम किसी दो चीज को जोड़ रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग यही काम कर रहे हैं। Some antigen which are used to prepare vaccine are less immunogenic. कुछ एंटीजन जो होते हैं, यानी कि कुछ कीटाणु कह लो या उनके जो पार्ट्स कह लो जिनका हम बना रहे हैं vaccine, वो उतना अच्छे से हमारी बॉडी के इम्यून रिस्पॉन्स को जगा नहीं पाते हैं। तो हम उसके साथ कुछ ऐसी चीज जोड़ देते हैं जो हमारी बॉडी के इम्यून रिस्पॉन्स को जगाने में हेल्प करता है। तो कॉन्जुगेट कर दिया, जोड़ दिया, ठीक है ना। तो कह रहा है some antigen which are no which are used to prepare vaccine, कुछ एंटीजन जिसको कि हम लोग vaccine प्रिपेयर करने के लिए बना रहे हैं आर लेस इम्यूनोजेनिक, उतना अच्छा हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम को जगा नहीं पा रहे हैं, लेस इम्यूनोजेनिक हैं, and do not give appropriate response, और उनकी वजह से हमारी बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आता है, तो vaccine हमारी उतनी अच्छी, अ, नहीं बनेगी। तो हम लोग करते हैं सच एंटीजेंस आर कॉन्जुगेटेड, ऐसे एंटीजन को हम लोग कॉन्जुगेट कर देते हैं, जोड़ देते हैं टू सर्टन इम्यूनोजेनिक कैरियर।
ऐसे कैरियर के साथ जो कि हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम को जगाएं अच्छे से, which improve the immunogenic response, और इस प्रकार इस वाले एंटीजन का इम्यूनोजेनिक रिस्पॉन्स बढ़ जाता है। Example, glyco conjugate vaccine of Neisseria meningitis with carrier protein C R M one nine seven, ठीक है ना। तो ये कॉन्जुगेट vaccine होती है नेजेरिया मेनिंजाइटिस, दिमाग की बीमारी होती है, ठीक है ना। उसमें हम लोग ये या, नाम याद रखेंगे, एक कैरियर प्रोटीन जोड़ देते हैं C R M one nine seven. अब आता है toxoid vaccine, ये हम डिटेल में ही पढ़ेंगे, लास्ट टॉपिक है vaccine के बाद toxoid, ठीक है ना। ये क्या होता है समझो, toxoid, toxoid बना है वर्ड टॉक्सिन से। टॉक्सिन्स मैं शायद पहले भी डिस्कस कर चुका हूं। टॉक्सिन्स क्या होते हैं? टॉक्सिन्स वेस्ट प्रोडक्ट होता है। जैसे हमारी बॉडी का वेस्ट प्रोडक्ट क्या है? पसीना, यूरिन, फीसेस, पॉटी, ये हमारी बॉडी का मेटाबॉलिक वेस्ट है। इसी प्रकार बैक्टीरिया का भी जब वो ग्रो करते हैं मेटाबॉलिक वेस्ट होता है, जो कि बॉडी से वो छोड़ देते हैं हमारी बॉडी के अंदर, तो हमारी बॉडी के अंदर फीवर और तमाम तरह के लक्षण आना स्टार्ट हो जाते हैं। उसको हम टॉक्सिन्स कहते हैं। उस टॉक्सिन की हेल्प से हम लोग क्या बनाते हैं? vaccine. उस टॉक्सिन को लेकर के vaccine बनाते हैं, और उस टॉक्सिन को जब vaccine में कन्वर्ट कर देते हैं तो उसी टॉक्सिन को हम लोग क्या बोलते हैं? toxoid बोलते थे। यानी कि उस टॉक्सिन की टॉक्सिसिटी खत्म कर देते हैं, लेकिन हमारा बॉडी उस टॉक्सिन को अभी भी पहचान लेता है और अपना काम शुरू कर देता है। तो toxoid vaccine are preparation derived from toxins, है ना, किससे प्रिपेयर हो रहा है? टॉक्सिन से, that are secreted by certain species of bacteria. क्या होते हैं बता दिया मैंने। In the manufacture of such vaccine the toxin is separated and treated chemically. मैंने क्या बताया, टॉक्सिन जो होता है, जो बैक्टीरिया से निकले हैं उसको निकाल लिया जाता है और केमिकली ट्रीट किया जाता है, जैसे कि फॉर्मेल्डिहाइड से, टू एलिमिनेट टॉक्सिसिटी, जिससे कि उसकी टॉक्सिसिटी को एलिमिनेट कर दिया जाता है, टॉक्सिसिटी हटा दी जाती है, बट not immunogenicity. Toxicity तो खत्म होती है बट इम्यूनोजेनिसिटी, इम्यून सिस्टम के रिस्पॉन्स को जगाने की क्षमता उसकी बनी रहती है। This process is called toxoiding, इसको हम टॉक्सॉइडिंग कहते हैं, and the product termed as toxoid. और प्रोडक्ट बन के आता है जिसकी टॉक्सिसिटी खत्म हो गई है लेकिन इम्यूनोजेनिसिटी बनी हुई है, हम toxoid कहते हैं या फॉर्मल toxoid कहते हैं, क्योंकि उसे फॉर्मल्डिहाइड से हमने ट्रीट करा दिया है। एग्जाम्पल है tetanus, diphtheria, botulism, clostridium infection of farm animal, ये सब इसके एग्जाम्पल में आते हैं। नाउ अब बात आती है, देखो यहां तक तो बातें क्या थी, अभी तक चीजें चल रही थी, हो रहा था। अब आते हैं एमआरएनए, बात आई कहां पे, जेनेटिक को लेकर के जब हम काम कर रहे हैं, ठीक है। ये अभी नया ट्रेंड स्टार्ट हो गया और काफी बेटर ट्रेंड है। mRNA vaccine, these vaccine use messenger RNA. अब सबको मैसेंजर आरएनए का काम पता होना चाहिए। एमआरएनए के ऊपर क्या बनती है, प्रोटीन्स बनती हैं। याद है? नहीं याद है, अच्छा गुड, ठीक है, कुछ लोगों को याद है, कुछ लोगों को याद नहीं है। एमआरएनए के ऊपर प्रोटीन्स बनती हैं which gives your cell instructions for how to make viral antigenic protein. तो यहां पर हम लोग ऐसा एमआरएनए लेते हैं जो कि वायरल की एंटीजेनिक प्रोटीन बनाएंगी।
ठीक है। अब और अ पीस ऑफ प्रोटीन, या उसको कोई एक खास पीस ऑफ प्रोटीन बनाएगा ऑफ द जर्म, जर्म्स का। mRNA often carried by lipid nano particle. Lipid nano particle के माध्यम से हम इसके मैसेंजर आरएनए को बॉडी के अंदर इंजेक्ट कर देते हैं। ये एमआरएनए अपने ऊपर क्या बना लेगा, प्रोटीन बना लेगा। इस प्रोटीन को हमारा सिस्टम पहचानता है और फिर अटैक करना स्टार्ट करता है। इस प्रकार हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम जाग जाता है। दे आर चीपर, सस्ते होते हैं, इजीली प्रोड्यूस, आसानी से प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है ना। रिएक्टोजेनिसिटी इन ससेप्टिबल पेशेंट, रिएक्टोजेनिसिटी मतलब कई बार कुछ लोगों को रिएक्शंस कर जाता है, ठीक है। Example SARS CoV two vaccine, SARS CoV two vaccine भी इसी के ऊपर बनके तैयार हुई है। अब देखो यहां पर एक नाम ध्यान सुनना, ये तो हो गया आरएनए की हेल्प से हमने ये नैनो पार्टिकल्स लिए और उसके अंदर आरएनए को कैद करके अंदर डाल दिया। अब है हमारे पास रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर vaccine. कितने प्रकार के vaccine है ना, कितने प्रकार के हैं ये पूछ रहे हो, मुझे पता है खत्म होने वाला है, रुक जाओ, दो तीन प्रकार के और रह गए हैं। रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर लेक्चर नहीं खत्म होने वाला है, टाइप्स ऑफ vaccine खत्म होगा अभी, ठीक है, लेक्चर अभी है। रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर vaccine क्या मतलब है इसका कि हम लोग यहां पर क्या करते हैं, एक वायरस लेते हैं जिसके अंदर जीन्स का मॉडिफाई करते हैं दूसरे वाले वायरस का जो कि हमारी बॉडी में डिजीज कॉज करता है। और फिर बात को समझना, कॉन्सेप्ट समझो, एक वायरस नॉर्मल, ठीक है, या लो पैथोजेनिक कह लो, नॉर्मल कह रहे हो या लो पैथोजेनिक, उतना ज्यादा हमको नुकसान नहीं पहुंचाएगा ये लो पैथोजेनिक। अच्छा, वायरस के अंदर क्या होता है, रेप्लिकेट, बॉडी के अंदर जाकर रेप्लिकेट करता है। इसके अंदर हम लोग, मैं ऐसे दिखा देता हूं, इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, एक दूसरे वायरस के डीएनए को ऐड कर दिया और इसको फिर हम लोग इंजेक्ट कर देते हैं हमारी बॉडी के अंदर। तो ये वेक्टर की तरह काम कर रहा है, वो दूसरे के जीन्स लेके जा रहा है, प्लस हमारी बॉडी में रेप्लिकेट भी करेगा, लेकिन ये उतना हानिकारक नहीं, उतना ज्यादा रेप्लिकेट कर नहीं पाएगा, उससे पहले हमारी बॉडी इसे मार डालेगी। तो ये इसको जो अंदर लेके गया है, इसको हमारी बॉडी पहचान लेती है, इसको तो मारती मारती है लेकिन इस वाले को भी पहचान लेती है। तो low pathogenic viruses are altered to viral vector, है ना, इसको हम बदल देते हैं, चेंज कर देते हैं वायरल वेक्टर में टू प्रोड्यूस सिमिलर प्रोटीन्स और antigen as the disease causing a virus. तो हमने इसको बदल दिया और इसके अंदर कुछ ऐसे डीएनए चेंजेस लेके आ गए हैं कि ये अब एक तो उतना ज्यादा पैथोजेनिक नहीं है, यानी कि हमारी बॉडी इसको मार डालेगी, और दूसरा disease causing produce similar protein, वही प्रोटीन या एंटीजन्स पैदा करेगी जो डिजीज कॉजिंग वायरस पैदा करता है, लेकिन इसके अंदर रेप्लिकेट करने की क्षमता है। Example SARS CoV two vaccination in development. SARS CoV two vaccination को हम लोग इसी के तहत बनाने की कोशिश चल रही है, अभी अंडर, अ, वैक्सीनेशन डेवलपमेंट में है। नॉन रेप्लिकेटिंग वायरल वेक्टर, यहां पर क्या है, हम लोग सेम काम करेंगे, वायरस लेंगे, उसके अंदर मॉडिफाई करके दूसरा जो घातक वायरस है उसका डीएनए डाल देंगे, लेकिन इस बार ये वायरस रेप्लिकेट करने की क्षमता नहीं रखेगा। Viral vector only produce antigen, यहाँ पे केवल वो क्या करेगा, एंटीजन हमारी बॉडी में लेके जा रहा है, unable to replicate inside body, हमारी बॉडी में जाकर रेप्लिकेट नहीं करेगा, like replicating viral vector vaccine. ठीक है, तो थोड़ा सा डिफरेंस आ गया, वो रेप्लिकेट कर सकते हैं, रेप्लिकेट नहीं कर सकते हैं। Require higher dosing in to induce immunity, अब क्योंकि यहाँ पे क्या रेप्लिकेट कर सकता था तो ज्यादा मात्रा में इम्यून सिस्टम को जगा रहा था, यहाँ पर उतनी ज्यादा नहीं जगाएगा तो बार बार डोज की जरूरत पड़ेगी। Again SARS two CoV two vaccination in development, इसका एग्जाम्पल में आ जाएगा। डीएनए vaccine, देखो एमआरएनए हो गया, वायरल वेक्टर हो गया, अब डीएनए। डीएनए में क्या होता है, प्लाज्मिड किसमें पाया जाता है, बैक्टीरिया के अंदर, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए। इस प्लाज्मिड के अंदर डीएनए सीक्वेंस को हम लोग क्या करते हैं, इनकोड करते हैं, चेंज कर देते हैं, जो कि एक पैथोजेनिक हो जाता है या वायरल हो जाएगा, तो हमारी बॉडी में लेके जाएगा इस वाले डीएनए को, पैथोजन के डीएनए को, और हमारा इम्यून सिस्टम उसको लेकर क्या हो जाएगा, फिर एक्टिवेट हो जाता है। स्ट्रॉन्ग इम्यून रिस्पॉन्स आता है इसका, currently used for Ebola and SARS CoV two vaccination in development. Ebola में इस्तेमाल हो रहा है और SARS CoV two vaccine in development में है। क्लियर है बातें? तो ये करीब आठ से नौ प्रकार के हमारे पास vaccine हैं जो प्रेजेंट टाइम पे। नीचे वाली जो तीन चार vaccine है वो नई जनरेशन की vaccine है। बात समझ में आ रही है? What are immunization and vaccination, क्या अंतर है वैक्सीनेशन में और इम्यूनाइजेशन में? वैक्सीनेशन क्या है, प्रोसेस है, और इम्यूनाइजेशन क्या है, हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करना पूरा। तो immunization is the process of becoming protected, हमारी बॉडी को जो प्रोटेक्ट किया जा रहा है दैट इज इम्यूनाइजेशन, ठीक है। But it can also mean the same thing as vaccination, which getting a vaccine to become protected against a disease. तो दोनों का मतलब कहने का सेम ही है। वैक्सीनेशन का मतलब भी क्या है, हमको प्रोटेक्ट किया जा रहा है, और इम्यूनाइजेशन का मतलब भी क्या है, हमको प्रोटेक्ट किया जा रहा है। vaccine लगा करके हमको इम्यूनाइज किया जा रहा है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना इसमें, अगर क्वेश्चन आ जाता है वन मार्क्स में। अब हम लोग यहाँ पे चलते हैं, क्या vaccine पढ़ लिया, sera पढ़ लिया, दोनों में अंतर क्या है? sera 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 याद आ रहा है? sera भूल गए, थोड़ा बहुत याद है, चलो जितना भी याद है यहाँ से फटाफट रिवाइज लेते हैं। तो ये एक्टिव इम्यूनिटी प्रोवाइड करवाता है, ये पैसिव इम्यूनिटी देता है। पेशेंट प्रोड्यूस एंटीबॉडी, यहाँ पे पेशेंट खुद एंटीबॉडी प्रोड्यूस करता है, यहाँ पे रिसीव एंटीबॉडी बाहर से इसकी बॉडी में डाली जाती है sera में। इम्यूनिटी डेवलप स्लोली, यहाँ पे इम्यूनिटी धीरे धीरे आती है, यहाँ पे प्रोड्यूस क्विकली, भाई बाहर से ही आता है एंटीबॉडी तो इम्यूनिटी तुरंत पैदा हो जाती है। लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट टेम्परेरी होता है कुछ महीनों के लिए। Used for long term prophylaxis, लंबे समय के लिए। Used for short term prophylaxis and therapeutically, यानी मान लो किसी एक बार सांप ने काट लिया, हमने दे दिया और ठीक हो गया, कहो दोबारा सांप काटेगा तो फिर देना पड़ेगा, ठीक है, तो शॉर्ट टर्म होता है। तो ये बेटा इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद करेंगे। sera और vaccine में क्या डिफरेंस है, क्वेश्चन बिल्कुल पूछा जाता है, तो एक दो तीन चार पांच पॉइंट आपको देने हैं। अब जो इंपॉर्टेंट हमारे टॉपिक में मेंशन है, स्पेशली प्रिपरेशन ऑफ vaccine, अच्छा, प्रिपरेशन ऑफ vaccine तो मैंने लिखा ही हुआ है, मेरे को यहाँ लिखना था इंपॉर्टेंट क्योंकि ये हमारे सिलेबस में मेंशन है। अब प्रिपरेशन ऑफ vaccine बेटा पूरा एक सीक्वेंस में चलेंगे हम लोग, ठीक है ना, और बाद में जब कभी हम इसका रिवीजन करेंगे तो इसका फिर मैं एक फ्लो चार्ट बनवाऊंगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पे अभी आपको पूरा डिटेल में समझना है। देखो शुरुआत में क्या होता है, फॉलोइंग स्टेप्स, कौन कौन से स्टेप यहाँ फॉलो होते हैं। किसी प्रकार का vaccine बनाएंगे तो ये स्टेप फॉलो होंगे ही होंगे, क्लियर है। तो देखो क्या है, सीड लॉट सिस्टम। सबसे पहले स्टेप में हम लोग क्या बनाते हैं, बीज का भंडार। बीज का भंडार, सीड का मतलब बीज होता है। बीज किसके, कीटाणुओं के बीज तैयार करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे पास बहुत सारे बैक्टीरिया है ना, बहुत सारे वायरस हैं। क्या सारे बैक्टीरिया बीमारी पैदा कर रहे हैं या सारे वायरस बीमारी पैदा कर रहे हैं? नहीं ना, तो हमें केवल वही वाले बैक्टीरिया वायरस चुनने हैं जो बीमारी पैदा करते हैं, तो हम उसका सीड तैयार कर रहे हैं, सिंपल। तो क्या कह रहा है, the starting point to produce all microbial vaccine is the isolation of the appropriate infectious agent. हमें आइसोलेट करना है, उस इंफेक्शियस एजेंट को आइसोलेट करना है, अलग करना है, ठीक है। बैक्टीरियल स्ट्रेन, स्ट्रेन मतलब बैक्टीरिया की वाली कैटेगरी जो बीमारी पैदा करती है, which produce abundant capsular polysaccharide. Bacteria में अगर आप लोगों को पता हो, उसके सबसे ऊपर की जो पॉलीसैकेराइड की कवरिंग होती है वही डिजीज पैदा करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है, ठीक है। तो इसीलिए लिखा हुआ है जिस बैक्टीरिया में कैप्सूलर पॉलीसैकेराइड सबसे बहुत ज्यादा अबंडेंट, बहुत ज्यादा पाया जाएगा, और, और ऐसे viral strain which are stable at attenuation, जो अटेन्यूएट करने पर स्टेबल रहे, मतलब एकदम से मर ना जाए और ऐसा ना हो कि काम ना करें, ऐसे वायरल को चुन करके हम लोग अलग कर लेंगे, आइसोलेट कर लेंगे। Once the suitable strain is available, जब एक बार स्ट्रेन वाली प्रजाति या उनके वो मिल गए हमको, ग्रो देम ऑन कल्चर, है ना, टिश्यू कल्चर। वायरस को तो क्या चाहिए, सेल चाहिए, होस्ट चाहिए, तो हम लोग टिश्यू कल्चर वगैरह में उसको हम लोग ग्रो करवा लेते हैं। बैक्टीरिया को हम नॉर्मल अगार अगार वाले कल्चर होते हैं वहां ग्रो करवा लेते हैं। And then stored at minus seventy degree centigrade और बिलो, ठीक है, और फ्रीज ड्राइड, या हम लोग उनको फ्रीज ड्राइड कर लेते हैं, जमा के रख लेते हैं, क्योंकि हमको वो सैंपल की जरूरत बार बार पड़ने वाली है, ठीक है। This is original seed lot. ये काम कहां हो रहा है, तुमको क्या लगता है फैक्ट्री में? नहीं, ये काम हो रहा है लैब में। लैब में हुआ ये काम, फिर लैब से आगे भेजा जाता है मैन्युफैक्चरर के पास। आओ देखते हैं अब प्रोडक्शन ऑफ बैक्टीरिया। वायरस को इसके बाद देखेंगे, यानी कि हमारे पास वायरस और बैक्टीरिया का सीड लॉट तैयार हो गया है। तो पहले केस में हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, बैक्टीरिया के प्रोडक्शन को, कि बैक्टीरिया वाली vaccines कैसे तैयार की जाएंगी। बात समझ में आ रही है? To obtain specific component from bacteria, अगर बैक्टीरिया से हमें कोई स्पेसिफिक कंपोनेंट करना है, generally fermentation method is used. एक बड़ा चैम्बर होता है, उसके अंदर सब डाल देते हैं हम लोग, तो फर्मेंटेशन मेथड होता है, ठीक है, उस मेथड का हम लोग इस्तेमाल करके इसे ग्रो करवाते हैं। Production of bacteria vaccine begin with, जब बैक्टीरिया के vaccine को, अ, प्रोड्यूस करना है, इसकी शुरुआत होती है रिसुसाइटेशन। रिसुसाइटेशन मतलब होता है पुनः जीवन। भाई यहां से हम लेके आए ना बैक्टीरिया को, जमा दिया था, उसको वापस से जीवित करेंगे बैक्टीरिया स्ट्रेन को फ्रॉम द सीड लॉट। तो सीड लॉट से वापस उसको जीवन प्रदान करते हैं हम लोग यहाँ पर। व्हेन बैक्टीरिया मल्टीप्लाई सफिशिएंटली, जब बैक्टीरिया काफी मात्रा में मल्टीप्लाई कर चुका होता है, they are use to inoculate a batch. फिर हम जो पूरा बैच फर्मेंटर हमने तैयार किया उसको इनोकुलेट, उसके अंदर बैक्टीरिया को डाल देते हैं ताकि उस पूरे में वो फैल जाए, अच्छे से ग्रो कर जाए, ठीक है। और उसके अंदर मीडियम होता है, production medium. The medium in the fermenter should have an optimum pH. अब जो उसके बैच के अंदर, फर्मेंटर के अंदर जो हमारा मीडियम है उसका पीएच एकदम सटीक होना चाहिए, as well as free from the TSE agent. Transmissible spongiform encephalopathy, ये एक प्रकार की दिमाग की बीमारी होती है जिसमें दिमाग में छेद जैसे हो जाते हैं और दिमाग स्पंज जैसा हो जाता है। ये वाले कीटाणुओं से फ्री होना चाहिए, अदरवाइज बहुत दिक्कत हो जाती है, क्योंकि इन्हीं तरह के, इसी प्रकार के कीटाणुओं से पहले क्या पाया गया है, लोग इन्फेक्टेड पाए गए हैं जब vaccine लगी है तो। At the end of growth period, जब पूरा फर्मेंटर के अंदर ग्रोथ वगैरह हो जाएगी, the content of the fermenter known as harvest, very important. अब क्या है, उसके अंदर जितना भी कंटेंट है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हार्वेस्ट बोलते हैं ना। हार्वेस्टिंग क्या होता है, जब फसल पक जाती है तो हम उसे काटने का शुरू करते हैं, है ना, सुना है हार्वेस्टिंग। तो हमारा कंटेंट जो है तैयार हो चुका है फर्मेंटर के अंदर, और उसको हमने क्या बोल दिया, हार्वेस्ट बोल दिया। अब उसे हार्वेस्ट करेंगे, ठीक है। Are ready for next stage in the production of the vaccine. अब ये काम जब हमने कर लिया, हमारा बैक्टीरिया ग्रो कर चुका है फर्मेंटर के अंदर, अब हम वहाँ से उसे निकालेंगे और आगे प्रोसेस के लिए भेजेंगे। यानी कि हमने बहुत ज्यादा मात्रा में उस बैक्टीरिया को ग्रो करवा लिया, वो तो करना पड़ेगा, जरूरी है। अब यहाँ से दो स्टेप लगेंगे। पहला स्टेप क्या है, हमें मरा हुआ चाहिए या अटेन्यूटेड चाहिए, बात समझ में आ रही है ना। तो दो कैटेगरी यहाँ से, यहाँ तक चीजें सेम रहने वाली है ना, कोई पॉइंट आएगा यहाँ तक सेम लिखोगे बैक्टीरिया के लिए। Now processing of the harvest, killing live bacteria killed by either heat और बाय सर्टन डिसइंफेक्टेंट लाइक फॉर्मलिन और थियोमर्सल। अगर बैक्टीरिया को हम लोग किल्ड वाला बनाना है, इनएक्टिवेटेड वाली vaccine बनानी है, तो हम लोग उसे क्या कर लेंगे, हीट किल्ड कर लेंगे, यानी कि या तो हीट से मार देंगे या डिसइंफेक्टेंट फॉर्मलिन वगैरह से मार देंगे। फिर separation, bacterial cells are separated from the culture. फिर उस फर्मेंटर में से हम लोग उन बैक्टीरियल सेल को अलग करेंगे बाय यूजिंग सेंट्रीफ्यूगेशन, अल्ट्राफिल्ट्रेशन और प्रेसिपिटेशन मेथड। कोई भी एक मेथड लगा करके उन मरे हुए सेल्स को हम अलग कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे, फ्रैक्शनेशन। फ्रैक्शनेशन की जरूरत क्यों है? अब यहाँ पे जरूरत पड़ भी सकती है, नहीं भी। फ्रैक्शनेशन पार्ट तब जरूरत पड़ेगी जब हमें बैक्टीरिया का कोई, कोई पार्ट चाहिए, है ना, जैसे कि toxoid बनाने के लिए चाहिए होता है, या जो vaccine चाहिए उसमें बैक्टीरिया का कोई हिस्सा डालने वाले हैं। पूरा बैक्टीरिया चाहिए तो हम यहाँ से हम आगे अपना प्रोसेस चालू कर देंगे, लेकिन बैक्टीरिया कोई हिस्सा चाहिए तो उसे टुकड़े करने पड़ेंगे, फ्रैक्शनेट करना पड़ेगा, उसके कंपोनेंट्स अलग-अलग निकालने पड़ेंगे। तो fractionation, components are extracted from the bacterial cells और from the medium in which they are grown in a purified form. तो हमको क्या है, जो बैक्टीरिया के कंपोनेंट है उनको निकालना है प्यूरिफाइड फॉर्म में। फॉर एग्जाम्पल, द पॉलीसैकेराइड एंटीजन, अगर जब हमें पॉलीसैकेराइड चाहिए बैक्टीरिया का, किसका, निजेरिया मेनिंजाइटिस, मेनिंजाइटिस के लिए, are usually separated from the bacterial cell by treatment with. अब हमें यहाँ पर क्या है, बैक्टीरिया के सेल से उसका जो ऊपर की पॉलीसैकेराइड कोटिंग है वही चाहिए हमें, उससे हमारी vaccine बन जाएगी। उसको अलग करने के लिए हम बैक्टीरिया सेल को ट्रीट करवाते हैं, है ना, किसके अंदर डाल देंगे, हेक्साडेसाइल ट्राईमिथाइल अमोनियम ब्रोमाइड के अंदर, followed by extraction with calcium chloride and selective precipitation with ethanol. अब ये थोड़ी सी प्रोसेस होगी, याद करनी पड़ेगी। ये काम करते हैं तो हमारा पॉलीसैकेराइड वाला पार्ट निकल के बाहर आ जाता है। The purity of extract material may be improved. अब जो ये वाला पार्ट निकल के बाहर आ गया है उसकी प्योरिटी को हमको और ज्यादा क्या करना है, इंप्रूव करना है, तो हम लोग क्या करेंगे, रीसॉल्युबलाइजेशन, उसको वापस से सॉल्युबलाइज कर देंगे, घोल देंगे इन अ सुटेबल सॉल्वेंट, फिर फिल्टर करके अलग कर लेते हैं उस सॉल्वेंट को और वापस से रिप्रेसिपिटेट उस पॉलीसैकेराइड वाले पार्ट को वापस से प्रेसिपिटेट कर लेंगे। बात समझ में आ रही है? इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, मान लो ये था, इसके अंदर हमने ये डाला, ठीक है, इसके अंदर बैक्टीरिया थे बहुत सारे, जैसे हमने ये डाला तो बैक्टीरिया अलग हो गया और उसके अंदर से ये वाले पार्ट जो चाहिए हमें वो अलग हो गए, ठीक है। फिर हमने क्या किया, इसके अंदर जो ये वाले पार्ट थे सॉल्वेंट के अंदर घोल दिए, ये वाले पार्ट घुल गए, फिल्टर कर लिया, घुले हुए पार्ट को अलग कर लिया, बैक्टीरिया छान के अलग कर लिया, और फिर एक केमिकल डाला कि ये वाले पार्ट फिर से प्रेसिपिटेट सॉलिड फॉर्म में बाहर आ गए, ठीक है ना, पूरी प्रोसेस होती है ये। फिर आफ्टर प्यूरिफिकेशन कंपोनेंट में भी फ्रीज ड्राइड, उसके बाद हम लोग इसको क्या कर देते हैं, फ्रीज ड्राइड कर देंगे, स्टोर्ड इनडेफिनेटली, स्टोर कर देंगे लंबे समय के लिए जब तक करना है, at low temperature and as required incorporated into vaccine, या जरूरत है तो तुरंत ही हम उसकी vaccine बना देंगे in precisely weighed amount at the blending stage, ठीक है ना। और या हम आगे जाकर के उसको ब्लेंड, जो ब्लेंडिंग स्टेज होती है वहां पर इसको तुरंत vaccine में कन्वर्ट कर देंगे। बात समझ में आ रही है? तो फ्रैक्शनेशन की जरूरत पड़ेगी तो फ्रैक्शनेट कर लेंगे। Detoxification carried out by formaldehyde, जो इसका पार्ट निकल के आया है हमें उसे डिटॉक्सिफाई करना है, यानी कि उसका अब हमें टॉक्सिक, टॉक्सिसिटी खत्म करनी है। ये पार्ट कहीं ना कहीं हमारा toxoid वाले पार्ट में चल सकता है, ठीक है, हमें उसकी टॉक्सिसिटी खत्म करनी है कि फॉर्मल्डिहाइड, toxoid बेटा आगे पढ़ेंगे, ठीक है ना, वहां पे भी हम यहाँ पर इसको लागू कर सकते हैं फ्रैक्शनेशन वाले पार्ट को, लेकिन उसको थोड़ा सा अलग तरीके से समझाया मैंने। डिटॉक्सिफिकेशन जो उसकी टॉक्सिसिटी है उसको हम खत्म करेंगे फॉर्मल्डिहाइड डाल करके टू ऑब्टेन toxoid. देखो मैंने कहा ना ये डिटॉक्सिफिकेशन वाला पार्ट toxoid वाले पार्ट में हम लगा सकते हैं, यानी कि ऊपर वाला पार्ट पूरा लिखते चले आएंगे और ये वाला पार्ट फिर जोड़ देंगे इसके अंदर यहां से, ठीक है। इसी के आगे डिटॉक्सिफिकेशन may be performed either on whole culture, या तो हम पूरे पूरे कल्चर पे अगर हमें toxoid वाला पार्ट चाहिए तो पूरे कल्चर को डिटॉक्सिफाई कर लिया, इन द फर्मेंटर और on the purified toxin after fractionation. जब फ्रैक्शनेशन करने के बाद जो टॉक्सिन हमने प्यूरिफाई कर लिया उसको हम डिटॉक्सिफाई कर सकते हैं। तो बेटा देखो toxoid वाला पार्ट जो अभी मैं आगे पढ़ाऊंगा, अगर वहां से किसी को प्रॉब्लम लगती है तो यहां तक प्रिपरेशन ऑफ toxoid आता है तो यहां पर ये मेंशन करके इतना वापस लिख सकता है, यानी कि यहां तक Toxoid वाला भी कवर हो रहा है, तुम्हारा vaccine का नॉर्मल वाला भी कवर हो रहा है। क्लियर है? फिर क्या कह रहा है आगे ये? Further processing, these may include many physical and chemical treatments to modify the product. फिर बहुत सारे ट्रीटमेंट्स होते हैं, पूरा डिटेल में जाएंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। फर्दर प्रोसेसिंग होती है, एग्जाम्पल दे रहे हैं, एग्जाम्पल के तौर पर एक, यानी कि हटा दें। प्रोसेसिंग में क्या क्या है, पॉलीसैकेराइड में भी further fraction to produce material. Polysaccharide को फिर हम और तोड़ लेते हैं, जो पॉलीसैकेराइड हमने ऊपर से कलेक्ट किया था उसको हम और तोड़ लेंगे, नैरो मॉलिक्यूलर साइज और छोटे साइज के फ्रैक्शन पार्ट में कर लेंगे, ठीक है, एक स्पेसिफिक पार्ट ले लेंगे उसका। They may be then activated and conjugated to carrier protein. उसके बाद हम उसे एक्टिवेट करते हैं और कैरियर प्रोटीन के साथ जोड़ देते हैं टू प्रोड्यूस ग्लाइकोकॉन्जुगेट vaccine. इस प्रकार हम लोग ग्लाइकोकॉन्जुगेट vaccine बना लेते हैं, यानी कॉन्जुगेट vaccine का ही पार्ट यहाँ कवर हो गया। तो सारी चीजें कवर हो रही है बेटा, ठीक है ना। अब adsorption, it is a process of adsorbing the vaccine to the mineral adjuvant. कई बार हम लोग क्या करते हैं, जो, जो हमने ये निकाला है vaccine, vaccine अब जो पार्ट निकल के आ गया ना उसको हम vaccine बोल सकते हैं। जो vaccine हमने बनाई है, पार्ट ऊपर से निकल के आ रहा है, उसे कई बार हम लोग मिनरल एडजुवेंट यानी कि कुछ, अ, केमिकल्स होते हैं मिनरल्स के, उसके ऊपर जाकर के हम उसे एड्जॉर्ब करा देते हैं, चिपका देते हैं उसके ऊपर जाकर के। It helps in improving immunogenicity and decreasing toxicity. इस प्रकार हम उसकी टॉक्सिसिटी को डिक्रीज कर पाते हैं और इम्यूनोजेनेसिटी इंक्रीज कर पाते हैं। और कॉन्जुगेशन, अगर कई बार इम्यूनोजेनेसिटी जैसे हमने ऊपर पढ़ा था, इम्यूनोजेनेसिटी अगर कम है तो हम कॉन्जुगेट करा देंगे। इसका मतलब क्या होता है, linking of vaccine component that induce an inadequate immune response with a vaccine component that induces a good immune response. तो हम लोग क्या करते हैं, vaccine कंपोनेंट जो कि इनएडिक्वेट, पर्याप्त मात्रा में इम्यूनोजेनेसिटी या इम्यून रिस्पॉन्स को क्रिएट नहीं कर पाते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, एक component, vaccine component that induces a good immune response, उसको हम लोग उसके साथ जाके जोड़ देते हैं, ठीक है। तो सारी चीज यहाँ पर डिस्कस कर ली गई है कि हम लोग प्रोसेसिंग में ये सारे काम करते हैं, ठीक है ना। Processing of the harvest, kill करेंगे, सेपरेट करेंगे, फ्रैक्शनेट करेंगे, ठीक है, डिटॉक्सिफाई करेंगे, फिर एडजॉर्ब कराएंगे, कॉन्जुगेट कराएंगे। अच्छा, जरूरी नहीं कि ये स्टेप हर किसी में हो, लेकिन एक अगर स्टेप फॉलो होते हैं किसी में, अगर एक vaccine में तो सारे स्टेप हो सकते हैं, कुछ vaccine में बीच में से कुछ स्टेप नहीं भी होंगे, तो हम सारे स्टेप लेके चल रहे हैं। कॉन्जुगेशन हो गया, आगे आते हैं। नाउ वहां तक तो काम हो गया बैक्टीरिया का, ठीक है। अब वायरस की बात कर लें थोड़ी सी। वो बैक्टीरिया का हो गया, अगर बैक्टीरिया की बात चल रही है, ये वायरस की बात चलेगी। अब यहां पर सेम प्रोसेस, हमने क्या किया, ऊपर सीड लॉट तो बना लिया था, सीड लॉट के बाद प्रोडक्शन ऑफ बैक्टीरिया जो हेडिंग थी हमारी सेकंड वाली, अब वहीं पे अगर हम बैक्टीरिया की जगह वायरस बनाना है तो वही सीड लॉट रहेगा हमारे पास, ठीक है। Virus replicate only on living cell, हमको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि वायरस जो है <clears throat> केवल लिविंग सेल के ऊपर रेप्लिकेट करता है। दस, इसलिए the first viral vaccine was prepared in animal, इसीलिए जो पहली vaccine थी वो जानवर के ऊपर ही प्रिपेयर की गई थी।
एग्जाम्पल है इसका small pox vaccine in the dermis of calf. जो स्मॉल पॉक्स vaccine तैयार की गई थी वो डर्मिस काफ, जो अपने काफ थे ना, गाय भैंसे थी, उनकी डर्मिस खाल के अंदर बनाई गई थी vaccine, या शीप की खाल के अंदर। And rabies vaccine in the spinal cords of rabbits and brain of mice. और जो रेबीज vaccine थी वो स्पाइनल कॉर्ड ऑफ रैबिट्स और माइस के ब्रेन में डेवलप की गई थी। अब सोचो कैसे किया गया होगा, इंजेक्शन डाल करके vaccine वहाँ बनाई गई थी, ठीक है ना। अब, अब क्या है, ये तरीके पुराने हो गए हैं। Such method are no longer used in advanced vaccine production, अब ये इस्तेमाल नहीं होते हैं। अब क्या होता है, हम लोग now embryonated hens egg is used, ये काफी कॉमन है, और भी तरीके हैं, ये हम लोग यहाँ डिस्कस कर रहे हैं। हम लोग एक एग लेते हैं मुर्गे का जो कि जिसके अंदर एम्ब्रियो बन चुका है। अब एम्ब्रियो के जो बना होता है उसमें क्या होता है, इसको थोड़ा ध्यान से समझना है कि एक एम्ब्रियोनेटेड एग के कई सारे हिस्से होते हैं। बात समझ में आ रही है? एक एम्ब्रियोनेटेड एग के जिसके अंदर एम्ब्रियो बन चुका है, देखो ये एम्ब्रियो है, उसके कई सारे हिस्से हैं, जैसे कि ये एल्ब्यूमिन वाला पार्ट है, ये एलेंटोइक कैविटी है, ये यॉक सैक हो गया जो पीला पीला होता है एग के अंदर, ठीक है ना, ये कोरिनो एलेंटोइक मेम्ब्रेन है। तो हम लोग क्या करते हैं, वायरस को अलग, कुछ वायरस जो होते हैं पूरे एग में नहीं, एग के कुछ खास हिस्से में वो वायरस ग्रो करते हैं, जैसे कि कोरियोनो एलेंटोइक मेम्ब्रेन इनोकुलेशन, यहाँ पे herpes simplex virus, pox virus और राउस सार्कोमा वायरस वो यहाँ ग्रो करते हैं, तो उसका इंजेक्शन हम यहाँ लगाते हैं और यहाँ पर इसका करते हैं, इसको ग्रो होने देते हैं। फिर बाद में कलेक्ट करना होगा तो यहाँ से कलेक्ट कर लेंगे। ये सारे एक साथ नहीं लगाते हैं, एक एग लेंगे, अगर मेरे को हर्पीस को ग्रो करवाना है तो यहाँ इंजेक्शन लगा दूँगा, दूसरा एग ले लूँगा, अगर मेरे को पॉक्स वायरस को करना है तो यहाँ, तो उस एक एग के अंदर हर्पीस का वायरस होगा, उस एक के अंदर पॉक्स वायरस होगा। उस एग को बाद में फोड़ लूँगा मैं और फोड़ करके उसके अंदर से वायरस को कलेक्ट करता हूँ मैं। बात समझ में आई? तो इसी तरह अगर मैं बात करूँ एमनियो, एमनियोटिक, जो यहाँ पे एमनियोटिक फ्लूइड होता है, यहाँ पर इन्फ्लुएंजा वायरस और मम्प्स वायरस को ग्रो करवाते हैं। यॉक सैक जो येलो वाला पार्ट होता है, यहाँ पर हम लोग हर्पीस सिंप्लेक्स वायरस, एलेंटोइक, ठीक है, जो एलेंटोइक वाला पार्ट होता है, यहाँ पर हम लोग influenza virus, mumps virus, Newcastle या एवियन। इस तरह से अंडे के जो अलग-अलग हिस्सों में, मतलब हर हिस्से में हर वायरस ग्रो नहीं कर पाता अच्छे से, अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग वायरस ग्रो करते हैं। तो जो वायरस चाहिए होता है हम उस हिस्से में इंजेक्शन दे देते हैं उस वायरस का, और वो वायरस वहां ग्रो कर जाता है। जब ये वायरस फाइनली ग्रो करके जो इंजेक्शन, इंजेक्शन दिया जा रहा है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनऑकुलेशन। क्या बोलते हैं इसको, इनऑकुलेशन। अब क्या कर रहे हैं, कह रहा है, यहाँ पे थोड़ा लाइन मिस हो गई है, inoculation varies with different viruses. Actually क्या है ये, डिसएडवांटेज है इसका। क्या है ये, डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज क्या है, जो inoculation varies with different virus, जो इनोकुलेशन है वो एक्चुअली यहाँ लिखा हूँ disadvantage of inoculation varies with different virus, यानी कि अलग अलग जगह पे हमें इनोकुलेट करना पड़ता है, यानी कि एक जगह कर दें, ठीक है। That is each virus has different site for its growth and replication, ये इसका एक डिसएडवांटेज है, बड़ा ध्यान रखना पड़ता है, अदरवाइज वायरस की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाती है। फिर हम क्या करेंगे, अब जब वायरस के अंदर हम इंजेक्शन दे देंगे, वायरस हमारा ग्रो करेगा। तो कल्टीवेशन ऑफ वायरस, तो वायरस कल्टीवेशन की हम बात करें अगर, तो तीन तरीके हैं। पहला है inoculation of virus into animal, जानवर के अंदर भी हम ग्रो करवा सकते हैं। Inoculation of virus into embryonated egg, जिसको कि हम यहाँ डिस्कस किया मैंने यहाँ पर, ठीक है, कि ये बड़ा कॉमन है, एग के अंदर हम इनोकुलेट करके ग्रो करवा लेते हैं। और उसके बाद है tissue culture, it should be free from TSE agent. जब टिश्यू कल्चर करेंगे, टिश्यू है ना, टिश्यू ग्रो करवा लेते हैं, फिर उसके अंदर हम लोग वायरस डाल देंगे, और क्योंकि वायरस को जिंदा रहने के लिए लिविंग सेल चाहिए, इस प्रकार हम वायरस को तीन प्रकार से हम लोग वायरस को ग्रो करवाते हैं लैब के अंदर। अब प्रोसेसिंग कर लें इसकी। In case of influenza vaccine, in case of influenza vaccine, देखो ये काम कैसे किया हमने, फिर समझ लो अभी कुछ प्रोडक्शन ऑफ वायरस, जो सीड लॉट सिस्टम था वहाँ से हमने वायरस लिया और इसमें डाल दिया, यहाँ से हमारा वायरस ग्रो करके फैल गया अच्छे से अंडे के अंदर। अब इस अंडे से हम आगे प्रोसेस कर लेंगे। तो कह रहा है in case of influenza vaccine the allantoic fluid is centrifuged. जो एलेंटोइक फ्लूइड है, है ना, इन्फ्लुएंजा वायरस था तो एलेंटोइक फ्लूइड के अंदर इंजेक्शन दिया था, यहाँ पे बहुत सारा वायरस हमारा ग्रो कर गया होगा। हम इसको क्या कर लेंगे, सेंट्रीफ्यूज करेंगे एलेंटोइक वाले पार्ट को। मैंने बताया सेंट्रीफ्यूगेशन क्या होता है, तो सारा वायरस निकल के अलग हो जाएगा। To provide a concentrated and partially purified suspension of virus, तो हमारे पास वायरस का एक सस्पेंशन तैयार हो जाएगा, जो लिक्विड तैयार होगा वहाँ पर बहुत सारा वायरस होगा उसके अंदर जब सेंट्रीफ्यूज कर लेंगे। This concentrate is treated with, ये जो हमारे पास सेंट्रीफ्यूज होकर के है ना, मैंने बताया सेंट्रीफ्यूज जैसे ले लेंगे, इसके अंदर पूरा घोल ले लेंगे, सेंट्रीफ्यूज करेंगे तो नीचे वायरस अलग हो जाएँगे, थोड़ा सा यहाँ पे लिक्विड भी रहेगा तो सस्पेंशन बोल दिया। इसको, इस कंसंट्रेट को, इस सस्पेंशन को या इस कंसंट्रेट को ट्रीट करेंगे ऑर्गेनिक सॉल्वेंट से या डिटर्जेंट से to split the virus into its component. हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट या डिटर्जेंट का इस्तेमाल करके इस वायरस के टुकड़े कर लेते हैं। When split virion और surface antigen vaccine are prepared, अगर हमें वायरस के टुकड़ों की जरूरत है, यानी कि स्प्लिट वायरियन, उसके जो टुकड़े होंगे वही काफी हैं, अ, इम्यून सिस्टम को जगाने के लिए, या सरफेस एंटीजन, या टुकड़ों के ऊपर जो एंटीजन होते हैं या टुकड़े जो है उसके सरफेस के ऊपर खास तरह की प्रोटीन पाई जाती है जो कि इम्यून सिस्टम को जगा देगी, तो उस केस में हम लोग इसको तोड़ लेंगे, ठीक है। The chick embryo used in the production of yellow fever vaccine, जो हमने देखा था यहाँ पर येलो फीवर vaccine, यहाँ पर येलो फीवर नहीं दिया है, ठीक है, येलो फीवर का यहाँ जिक्र नहीं है। तो देखो क्या बोल रहा है, yellow fever vaccine are homogenized in sterile water. अगर हमें येलो फीवर का vaccine बनाना है तो हम क्या करेंगे, उसके जो चिक एम्ब्रियो का जो था उसको homogenized in sterile water, sterile water के ले, अंदर लेकर के उसको पूरा ऐसे घोल देंगे, होमोजेनाइज्ड कर लेंगे, पीस देंगे एक तरह से, to provide a water containing pulp. और उस पानी के अंदर ढेर सारा हमें क्या मिल जाएगा, पल्प, पल्प मतलब एक तरह से गाढ़ा गाढ़ा मिल जाएगा अंडे का, जिसके अंदर ढेर सारा वायरस होगा। फिर सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे, क्या करेंगे? सेंट्रीफ्यूगेशन करेंगे, centrifugation then precipitate most of the embryonic debris. फिर बहुत सारा जो एम्ब्रियोनिक डेब्रीज, जो कूड़ा करकट है एम्ब्रियो का, उसे प्रेसिपिटेट करके निकाल देंगे। And leave much of the yellow fever virus in an aqueous suspension. और उसके बाद जो सस्पेंशन वहां पड़ा रहेगा, बाकी चीजें तो प्रेसिपिटेट होगी, प्रेसिपिटेट मतलब सॉलिड फॉर्म में निकल के बाहर हो जाएंगी, जो सस्पेंशन बचेगा उसके अंदर ढेर सारा क्या होगा, वायरस होगा। बात समझ में आ रही है? ओके, चलो आगे आते हैं। तो ये देखो, अगर वो नहीं लिखना है तो ये फ्लो चार्ट इसलिए मैं तुम लोगों के लिए लेके आया हूं, किस तरह से करोगे आप लोग। देखो, को infection of chicken egg, chicken egg का इंफेक्शन कहां से करोगे? सीड लॉट से। जो सीड लॉट था उससे क्या करोगे? चिकन एग को इन्फेक्ट करोगे। अब ये वायरस का प्रकार है A P R eight thirty four, ये टाइप ऑफ वायरस होता है। वायरल रेप्लिकेट करेगा और जेनेटिक रीअसॉर्टमेंट, और हम लोग क्या करेंगे, जीन्स को रीअसॉर्ट करवाएंगे। Screening and selection of seed strain, फिर हम क्या करेंगे, स्क्रीन करेंगे, सिलेक्ट करेंगे कि हाँ वायरस प्रॉपर है। Harvesting and purification by zonal centrifugation, फिर हम उसे हार्वेस्ट बाहर निकालेंगे और प्यूरिफाई कर लेंगे। ठीक है, अब देखो क्या हुआ, distribution of seed strain to the vaccine manufacturer. यहां से लेके यहां तक का जो काम था ये कहां हुआ, लैब के अंदर। फिर कहां भेज दिया गया, जो यहां से वायरस निकाल करके कहां भेजे गए हैं, मैन्युफैक्चरर के पास। बात समझ में आ रही है? Propagation of seed strain in the chicken egg. फिर वो लोग वापस से, क्योंकि भाई जो मैन्युफैक्चरर है उसे नहीं पता ना वायरस कौन सा है, वहां तो केवल वर्कर लगे हुए हैं, वो तो केवल लेंगे उसे, चिकन एग दे रखे होंगे, उसका डाल देंगे उस वायरस को। अब उन्हें थोड़ा पता कौन सा वायरस कौन सा नहीं, वो तो जो ऊपर से आया वो लगा देंगे। हार्वेस्टिंग ऑफ vaccine वायरस, फिर उसे हार्वेस्ट करेंगे। ठीक है, देन प्यूरिफाई अगेन, ये लोग भी जोनल सेंट्रीफ्यूगेशन से प्यूरिफाई करेंगे। अब यहां पे डिपेंड करता है कि हमें होल इनएक्टिवेटेड वायरस चाहिए या स्प्लिट वायरस चाहिए या सब यूनिट वायरस चाहिए, या वायरस मतलब उसका पार्ट क्या लो। तो जब हमें पूरा का पूरा वायरस चाहिए होगा तो हम ट्रीटमेंट करेंगे फॉर्मेल्डिहाइड और बीटा प्रोपियो लैक्टोन से। अगर इथाइल स्प्लिट, स्प्लिट vaccine चाहिए होगा तो इथाइल ईथर या सोडियम डोडेसाइल सल्फेट से ट्रीट कराएंगे, और अगर सब यूनिट vaccine चाहिए होगा तो ट्रीटमेंट विद डिटर्जेंट करवा देंगे। इस प्रकार हमको ये vaccine हमारी तैयार हो जाएंगे, आगे जाके पैक कर देंगे एम्पुल्स के अंदर, हो गया तैयार। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? अब यहां पर क्योंकि वायरस की हमने बात की है तो वायरस के अंदर एक काफी फेमस vaccine है हमारी पोलियो vaccine, जो कि शायद एग्जाम में एक दो जगह पे पूछी भी गई है। तो पोलियो vaccine हमको थोड़ी समझनी पड़ेगी कैसे क्या होता है। तो पोलियो vaccine की अगर हम बात करें ठीक है, पोलियो vaccine की हम बात करें तो there are three distinct antigenic types of poliomyelitis virus. जो पोलियो क्रिएट करता है वायरस उसकी तीन कैटेगरी पाई जाती हैं, टाइप वन, टाइप टू, टाइप थ्री, ठीक है ना। The three types of virus are grown separately in cell culture. In virus को हम लोग सेल कल्चर के ऊपर ग्रो कराते हैं अलग अलग, separately of monkey kidney tissue. यहां पर हम लोग मंकी बंदर की किडनी टिश्यू लेते हैं, उसका कल्चर ले करवाते हैं और कल्चर के ऊपर ग्रो करवाएंगे, है ना, टिश्यू कल्चर। और यहां पर रीसस मंकी लिया जाता है। They are quarantined and checked for communicable disease. फिर हम इसको क्या करते हैं, अलग करते हैं, जब वायरस हमने ग्रो कराया और चेक करते हैं इनके अंदर कोई कम्युनिकेबल डिजीज तो इन्फेक्शन नहीं लग गया है। अब दो तरीके से जो ये हमारे पास वायरस बनके तैयार आ गया है, हम लोग दो तरीके से इसे प्रिपेयर करते हैं। पहला है इनएक्टिवेटेड पोलियो vaccine, ठीक है, it is known as Salk type. ध्यान रखना बेटा, वन मार्क्स क्वेश्चन है। इनएक्टिवेटेड पोलियो vaccine को हम लोग साल्क टाइप भी कहते हैं, after the American virologist Jonas Salk. Jonas Salk ने इनएक्टिवेटेड यानी कि किल्ड वायरस को मार करके जो पोलियो vaccine बनाई थी वो अमेरिका के एक साइंटिस्ट थे जोनस स्टार्क, उन्होंने बनाई थी, इसीलिए हम लोग इसको साल्क टाइप vaccine भी कहते हैं, ठीक है। After the virus suspension has been harvested, तो इन्होंने क्या किया, जब वायरस सस्पेंशन हमारा तैयार हो गया, हार्वेस्ट कर लिया, इट इज टेस्टेड फॉर, हम उसको टेस्ट करते हैं किसके लिए, correct strain of poliomyelitis virus की इसके अंदर वही तीन स्ट्रेन मौजूद है कि नहीं है। द वायरस टाइटर, उसका कंसंट्रेशन कितना है, free from viral bacterial and fungal contaminate, ठीक है ना, किसी और प्रकार का तो वायरल बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन नहीं है उसके अंदर। इन तीन चीजों के लिए हम लोग उसे फिर टेस्ट कर लेंगे। फिर क्या करेंगे, the viral suspension is pass through filter to remove tissue cell and bacteria. फिर हम उसे एक फिल्टर से पास कराते हैं जिससे कि जो जिस टिश्यू के ऊपर हमने उसे ग्रो कराया था वो टिश्यू अलग हो जाए और बैक्टीरिया अलग हो जाए। Inactivated by treating with 0.01% formaldehyde. फिर हम उसे क्या करते हैं, वायरस को इनएक्टिवेट करवाते हैं। ये वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारा बनेगा, 0.01% फॉर्मेल्डिहाइड से under controlled pH and temperature, ठीक है ना, विद मैग्नेटिक स्टीरर, स्टीरर से हिलाते रहते हैं और पीएच और टेम्परेचर कंट्रोल रखते हैं। This process takes around six days, लगभग छह दिन लगते हैं इसे इनएक्टिवेट करने में। न्यूट्रलाइज द फॉर्मेल्डिहाइड, अब जो सोल्यूशन के अंदर फॉर्मल-, फॉर्मेल्डिहाइड हमने डाला था उसको भी हटाना है, वो हमारे किसी काम का नहीं है, वरना वो, अ, vaccine के साथ हमारी बॉडी में चला जाएगा। उसे न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग सोडियम मेटाबाइसल्फाइड का यूज करते हैं एंड ऐड थियोमर्सल एज बैक्टीरियासाइड, और लास्ट में हम उसके अंदर थियोमर्सल ऐड कर देते हैं कि अगर कोई बैक्टीरिया वगैरह होगा तो वो किल हो जाएगा उसके अंदर। इस प्रकार से हमारा ये इनएक्टिवेटेड वाला पोलियो vaccine तैयार होता है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? बस पंद्रह बीस मिनट और, फिर उसके बाद लेक्चर खत्म होने वाला है, ठीक है ना? ठीक है, ओके।
अटेन्यूएटेड ओरल पोलियो वायरस, ये अटेन्यूएटेड है, यानी कि अब तुमसे अगर पूछा जाएगा कि बताओ जो ओरल पोलियो vaccine पीते हैं, ठीक है, उसके अंदर बताओ पोलियो के वायरस जिंदा होते हैं मरे हुए होते हैं, तो अधमरे होते हैं, जिंदा होते हैं एक तरह से लेकिन अधमरे होते हैं, ठीक है। तो अटेन्यूएटेड या oral polio virus, this is known as Sabin type. Sabin type क्यों कहा गया? क्योंकि यहाँ इसको भी एक अमेरिका के वायरोलॉजिस्ट अल्बर्ट सेबिन ने बनाया था। ये बेटा वन मार्क्स क्वेश्चन है तुम्हारे, ठीक है। It manufactured in the same way as Salk type except that, ठीक उसी प्रकार बनाया जाता है इसको जैसे कि साल्क टाइप बनाया था, एक्सेप्ट सिवाय इस चीज को छोड़ करके कि attenuated strain prepared by rapid passage through tissue culture. हम यहाँ पर उसे मारने के लिए फॉर्मेल्डिहाइड का इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि हम लोग उसे बार बार बहुत जल्दी जल्दी ग्रो करवाते हैं। बहुत जल्दी जल्दी ग्रो कराने से और मीडियम में उतना वो रहता नहीं है जैसे कह लो न्यूट्रिएंट्स वगैरह, तो वो क्या होते हैं अधमरे से हो जाते हैं बार बार जल्दी जल्दी ग्रो करने की वजह से, ठीक है। और जो कल्चर होता है वो किसका होता है, मंकी के किडनी सेल का होता है। There is no inactivation stage, यहां पर कोई भी इनएक्टिवेशन स्टेज नहीं होती है, पिछले वाले में थी। In addition to testing for freedom from extraneous bacteria, वही काम यहाँ पे क्या है, आ, बैक्टीरिया जो कोई एक्स्ट्रा बैक्टीरिया तो नहीं है, इसको टेस्ट करने के अलावा हम लोग माउल्ड्स एंड वायरसेस उसको भी चेक करते हैं कि जो हमारा vaccine तैयार हो रही है उसके अंदर कोई बैक्टीरिया, माउल्ड्स, फंजाई वगैरह या कोई दूसरा वायरस तो मौजूद नहीं है। Special test are necessary because the virus in the vaccine is living. यहां पर कुछ स्पेशल टेस्ट और किए जाते हैं क्योंकि हमारा इस बार जो vaccine के अंदर वायरस है वो क्या है, जिंदा है, ठीक है। अगर वो पूरी तरीके से अधमरा नहीं होगा तो हमारी बॉडी के अंदर इंफेक्शन कर देगा। To confirm the absence of virulent poliomyelitis virus, जिससे कि जो स्पेशल टेस्ट होता है वो ये कंफर्म करता है कि कोई वायरुलेंट इंफेक्शन करने वाला, यानी पूरी तरह से सक्षम एकदम जिंदा जो गया बॉडी में तो इन्फेक्शन कर देगा, ऐसा तो कोई वायरस नहीं है उसके अंदर, उसके लिए भी टेस्ट होता है। तो यहां पर अगर हम थोड़ा सा डिफरेंस समझें कि साल्क vaccine और सेबिन vaccine में क्या अंतर है, डिफरेंस थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। जोनास साल्क ने डेवलप किया था इसको, इसको अल्बर्ट सेबिन ने डेवलप किया था। Inoculation of the dead polio virus है ना, साल्क वाला। सेबिन में क्या था, अटेन्यूएटेड थे, अधमरे थे। It is administered as injection, इसको इंजेक्शन तौर पर देते हैं, इसको हम लोग ओरली देते हैं, ठीक है ना। मोटे मोटे डिफरेंस हम इसको याद कर लेंगे। कंप्लीट डोज इंक्लूड है सेटिस्फैक्ट्री इम्यून रिस्पॉन्स, पूरी डोज दे देंगे तो सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स आता है। यहाँ पर वन और two doses of oral vaccine give 90 से 100% रिजल्ट, एक सौ दो डोज देने पे पूरी तरीके से रिजल्ट आ जाता है। ये सिस्टेमिक एंटीबॉडी रिस्पॉन्स है, ये ब्लड में चला जाता है। ये लोकल इम्यूनिटी इन गट है ना, इसको अगर थोड़ा डिटेल पढ़ोगे, जो हम ओरली लेते हैं vaccine को, वो गट में जाके एक लोकल इम्यून सिस्टम अपना क्रिएट करता है, तो उसके बारे में डिटेल में नहीं जाएंगे। तो लोकल इम्यूनिटी इन गट, ये गट में रहता है, इसकी लोकल इम्यूनिटी, और ये पूरा सिस्टेमिक हो जाती है, पूरी ब्लड में चली जाती है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हम लोग साल्क vaccine और सेबिन vaccine का अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप दिमाग में रखना, वो ये होता है। पोलियो का आएगा तो उसके बारे में लिखना पड़ेगा आपको, क्लियर है, ठीक है। हमने क्या पढ़ लिया, सीड लॉट पढ़ा, प्रोडक्शन ऑफ बैक्टीरिया पढ़ लिया, प्रोडक्शन ऑफ वायरस पढ़ लिया, ठीक है। सीड लॉट से हमने बैक्टीरिया को अलग कर लिया, बना लिया, और वायरस को अलग कर लिया, दोनों बन के हमारे रेडी हो गए। अब हम क्या करेंगे, पूरी तरीके से रेडी नहीं हुए, अब हम ब्लेंडिंग करेंगे, ब्लेंडिंग में क्या होता है? चौथा स्टेप आ गया, मतलब एक तरह से कहा जाए तो ये दूसरा तीसरा स्टेप है। सीड लॉट के बाद देखो सीड लॉट था, सीड लॉट के बाद हमने इधर बैक्टीरिया पढ़ा, इधर वायरस पढ़ा। अब हम दोनों में क्या पढ़ेंगे? ब्लेंडिंग, ये कॉमन होगा दोनों में, ठीक है ना। ब्लेंडिंग में क्या होगा? Is the process in which the various component of vaccine are mixed to form a final bulk. अब vaccine है, प्रिजर्वेटिव है, वो सारी चीजें फाइनली क्या कर जाएँगी? मिक्स कर दी जाएँगी। When bacterial vaccine are blended the active constituent usually need to be greatly diluted. हम लोग उसको क्या करते हैं? डाइल्यूट करना पड़ता है, क्योंकि इनिशियली जो हमें मिलता है वो बहुत ज्यादा कंसंट्रेटेड फॉर्म में होता है। तो कह रहा था when bacterial vaccine are blended, जब उसे मिक्स किया जाएगा, the active constituent usually need to be diluted greatly, बहुत ज्यादा, and vessel is first charge with diluent. Vessel के अंदर हम पहले हम डाइल्यूएंट डालते हैं, यूजुअली कंटेनिंग ए प्रिजर्वेटिव, और उसके अंदर एक प्रिजर्वेटिव भी रहता है। Thiomersal has been widely used in the past but now being phased out and replaced by phenoxyethanol और अल्टरनेटिव। तो थियोमर्सल याद रखेंगे, बैक्टीरिया का जो vaccine होता था उसमें बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते थे एज ए प्रिजर्वेटिव, बट आजकल हम लोग फिनॉक्सी इथेनॉल या दूसरे अल्टरनेटिव इस्तेमाल करते हैं। फाइनली जब हमारा ये बनके तैयार हो गया है, अब हम लोग क्या करेंगे? फिलिंग करेंगे और ड्राइंग कर देंगे। यानी कि bulk vaccine is distributed into single dose ampoule, या तो एम्पूल के अंदर भर देंगे सिंगल डोज वाले में, या मल्टी डोज वायल के अंदर उसे फिल कर देंगे जैसा जरूरी है। Vaccine that are filled as liquid are sealed and capped, जो लिक्विड फॉर्म में उसे सील कर देंगे, कैप लगा देंगे in their container, whereas vaccine that are provided as dried preparation, powder form में है, are freeze dried before sealing. तो फ्रीज ड्राइड है इसीलिए वर्ड यहाँ ड्राइंग आया है। क्लियर है बातें? इस प्रकार हमारी ये पूरी स्टेप कंप्लीट होती है vaccine प्रिपरेशन की। बात समझ में आई बेटा? क्लियर है? बस अब एक toxoid टॉपिक बचा है, फटाफट देख लें, दस मिनट लगने वाले हैं। ठीक है, toxoid vaccine फटाफट देखते हैं। toxoid vaccine क्या होते हैं। toxoid अब मैं बता चुका हूं क्या होते हैं। ठीक है, फॉर बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के लिए स्पेशली इस्तेमाल होता है toxoid vaccine. For bacteria that secrete toxin, ऐसे बैक्टीरिया जो टॉक्सिन्स को सिक्रीट करते हैं या हार्मफुल केमिकल सिक्रीट करते हैं, a toxoid vaccine might be the answer. ऐसे बैक्टीरिया के लिए टॉक्सिन vaccine काफी कारगर है। ठीक है, लिखने का तरीका है माइट बी द आंसर, यानी कि इनके, इनका जवाब एक toxoid vaccine है। These vaccine are used when bacterial toxin is the main cause of illness. इसका तभी इस्तेमाल होता है अगर बैक्टीरियल टॉक्सिन जो है वो मेन कॉज होता है इलनेस का, तब हम इस toxoid vaccine का इस्तेमाल करते हैं। Scientist have found that they can inactivate toxin by treating them with formalin. Scientist ने क्या पाया कि जो टॉक्सिन्स हैं उसको वो लोग इनएक्टिवेट कर देते हैं, है ना। Scientist have found that they can inactivate toxins, ये टॉक्सिन्स को इनएक्टिवेट कर देते हैं by the use of formalin. Formalin क्या होता है? A solution of formaldehyde and sterilize water. Sterilize water और फॉर्मल्डिहाइड के मिक्सचर को हम लोग क्या बोल देते हैं? फॉर्मलिन बोल देते हैं। ठीक है, खास परसेंट होता है, आई थिंक फोर्टी परसेंट होता है। Such detoxified toxin called toxoid, जो अभी हम ऊपर ही पढ़ रहे थे, ऐसे डिटॉक्सिफाइड टॉक्सिन को, यानी कि अब इस टॉक्सिन में टॉक्सिसिटी क्रिएट करने की क्षमता नहीं रह गई है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, toxoids बोलते हैं। Are safe for use in vaccine, ये सेफ होते हैं एज अ vaccine के यूज के लिए। Okay, toxoid has an important property called immunogenicity, यानी कि इम्यून सिस्टम को जगाने की क्षमता इसके पास होती है। दैट इज इम्यूनोजेनेसिटी मतलब ability to induce immune response. This basically means that they are still recognised by the body as harmful, यानी कि ये अभी भी हमारी बॉडी जो है वो पहचान लेती है इसको as a harmful product. Clear है? अब बात करें टाइप्स ऑफ toxoid, ठीक है, हम <coughs> toxoid के कुछ 3 से 4 वैरायटी होती हैं। एक होता है formal toxoid. This type of toxoid prepared by 0.5% formaldehyde, ठीक है, इंटू टॉक्सिन, यानी कि जो हमारा टॉक्सिन है उसको हम लोग 0.5% फॉर्मल्डिहाइड से ट्रीट करा देंगे एंड इंक्यूबेट। इंक्यूबेट मतलब हमारे पास एक चैम्बर होता है जिसमें हम हीट करते हैं 37 डिग्री के लिए, 3 से 4 डिग्री, आ, 3 से 4 हफ्ते के लिए, ठीक है। This is an excellent antigen but is used as unpurified form, so it often cause severe reaction. ये काफी अच्छा एंटीजन होता है बट ये अनप्यूरिफाइड फॉर्म में इस्तेमाल होता है तो ये कई बार रिएक्शन कर जाता है, ठीक है। अब उस रिएक्शन को हमें कम करना है, तो एक इसके बाद एक एडवांस वर्जन आया toxoid एंटीटॉक्सिन फ्लॉक्यूल। हमने यहां पर क्या किया, in this preparation 80 unit of antitoxin यानी कि antibody mixed with 100 unit of toxoid, ठीक है ना, antitoxin mixed with 100 unit of toxoid, toxoid के साथ हमने एंटीटॉक्सिन को भी मिक्स करा दिया। After 3 weeks the floccules will settle down, फिर एक ऐसे गुच्छे गुच्छे से बन जाते हैं, झुंड टाइप का बन जाएगा, वो नीचे बैठ जाएंगे। And the supernatant liquid is decanted, decanted मतलब उसको ऊपर से निकाला जाएगा, फिल्टर नहीं करेंगे इसको। Filtration will not be done, यहाँ पे फिल्ट्रेशन नहीं करेंगे because of the protein nature of precipitate. जो प्रेसिपिटेट होते हैं उसका नेचर प्रोटीन होता है, फिल्ट्रेशन करने से खराब हो जाते हैं। The floccules are then washed with saline solution. उस जो फ्लोक्यूल्स थे हमारे पास जो बन गए थे, मैंने बताया ना गुच्छे गुच्छे से बन जाते हैं, उसको हम सेलाइन सॉल्यूशन से वॉश करते हैं बाय डिकेंटेशन, है ना, वॉश करेंगे, फिर से ऊपर से डिकेंटेशन के माध्यम से जो वॉशिंग वाला पानी उसको निकाल देंगे until it becomes colourless and resuspended in the saline containing bactericide. और फिर वापस से हम उसको रिसस्पेंड कर देते हैं सेलाइन कंटेनिंग जिसके अंदर बैक्टीरियासाइड होता है, ठीक है, यानी कि बैक्टीरिया अगर होगा तो वो मर जाएंगे। केवल हमको क्या चाहिए, toxoid चाहिए, ठीक है ना, toxoid और एंटीटॉक्सिन का मिक्सचर आ गया यहाँ पर। अब ये भी कई बार क्या है, उतना कारगर नहीं होता है, कारगर क्या करो, कुछ इसके भी साइड इफेक्ट होते हैं, उसको हम और इंप्रूव कर रहे हैं। Alum precipitated toxoid APT, the purified formal toxoid is adsorb. अब हम इसको यहां पर क्या करवा रहे हैं, एड्सॉर्ब करवा रहे हैं। बेटा एक होता है एब्जॉर्ब ठीक है, एक होता है एडजॉर्ब, सरफेस पे एडजॉर्ब होगा केवल, on to a mineral carrier such as aluminium hydroxide और एल्यूमिनियम फॉस्फेट, किसी एक के ऊपर हम इसे एडजॉर्ब करा देंगे। This adsorb toxoid form depot. Depot का मतलब पता क्या होता है? मतलब हम इंजेक्शन लगाएँगे तो हमारी बॉडी में वहाँ पर जाकर के इकट्ठा हो जाता है और फिर धीरे धीरे वहाँ से वो सिक्रेट होता रहेगा समय समय पर। डिपोट बनाता है after injection and serve as a better antigen, that is antigenicity. और जब हम इसको, इसको एड्सॉर्ब कराने के बाद इंजेक्शन देते हैं, डिपोट बनता है, इसकी वजह से इसकी एंटीजेनिसिटी इंक्रीज कर जाती है। ठीक है, of toxoid can be increase by adsorbing on mineral carrier. तो सिंपल सी बात है, एंटीजेनिसिटी हम लोग इसकी क्या करवा रहे हैं, इंक्रीज करवा देते हैं। ठीक है, तो उससे बेटर हो गया ये। Alum precipitated toxoid produces much higher antibody level than the formal toxoid और toxoid एंटीटॉक्सिन फ्लॉक्यूल। ये देखो ये क्यों बेटर है, क्योंकि ये मच हायर एंटीबॉडी लेवल हमारी बॉडी में ज्यादा मात्रा में एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करवाता है कंपेयर टू फॉर्मल toxoid जो पहला नंबर का था, और इसके मुकाबले में जो इसके ऊपर वाला है toxoid एंटीटॉक्सिन फ्लॉक्यूल के कंपैरिजन में ज्यादा एंटीबॉडी बनाता है हमारी बॉडी में। Sometime adult and children may show local hyper sensitivity reaction. देखो यहाँ पे भी एक थोड़ी सी दिक्कत है, हाइपर सेंसिटिविटी यानी कि इचिंग वगैरह हो सकता है, कोई प्रॉब्लम आ सकती है। इस वाले जो हम एडजॉर्प्शन करवा रहे हैं इसके ऊपर, इसकी वजह से हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन देखे गए हैं, यानी कि थोड़े से साइड इफेक्ट हैं। इसको दूर करने के लिए हमने purified toxoid alum aluminium phosphate का इस्तेमाल किया। अब क्या कर दिया हमने, सिंपल सा concept, it is more pure, ये इससे भी ज्यादा प्योर फॉर्म थी as compare to alum precipitated toxoid. This can be achieved by strains of strains grown in semi synthetic medium. ठीक है, स्ट्रेन्स को हमने कहां ग्रो कराया है, सेमी सिंथेटिक मीडियम में, यानी कि बैक्टीरिया को हमने कल्चर में ग्रो नहीं कराया, सेमी सिंथेटिक मीडियम तैयार करके उसमें ग्रो कराया, ये ध्यान रखेंगे। Magnesium hydroxide, ammonium sulphate and cadmium chloride are used to purify the toxic. ठीक है, उसको प्यूरिफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं by precipitating protein phosphate and remove the colour of suspension. ठीक है ना, तो magnesium hydroxide, ammonium sulphate and cadmium chloride का हम लोग यूज करते हैं उस टॉक्सिक जो होता है उसे प्यूरिफाई करने के लिए, यानी कि टॉक्सिन जो आया उसे प्यूरिफाई करने के लिए, प्यूरिफाई द टॉक्सिक और by precipitating protein phosphate and remove, जो प्रोटीन फॉस्फेट होते हैं उसको भी रिमूव कर देते हैं and remove the colour of suspension, और सस्पेंशन का कलर भी रिमूव कर दिया जाता है। तो इसकी प्योरिटी कहीं ना कहीं इंक्रीज कर जाती है सेमी सिंथेटिक के ऊपर ग्रो करने की वजह से। Here aluminium phosphate gel is used as mineral carrier, हम यहाँ पर जेल का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये बेटर है, जो सेंसिटिविटी आई थी वो यहाँ पर नहीं आती है। फिर एक लास्ट आता है हमारे पास प्यूरिफाइड टॉक्सिक एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। यहां पर सिंपल क्या है, सेम एज पीटीएपी, यानी कि जैसे पीटीएपी थे बिल्कुल इसके जैसा ही है, केवल एक चीज चेंज है यहाँ पर। क्या चीज चेंज है यहाँ पर? हम लोग यहाँ पे एल्यूमिनियम फॉस्फेट जेल का इस्तेमाल करते हैं। अच्छा सॉरी, ये रिप्लेस कर दिया जाता है विद एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल। हमने यहाँ पर किसका जेल इस्तेमाल किया था? एल्यूमिनियम फॉस्फेट जेल इस्तेमाल किया था। ये इस्तेमाल ना करके हम लोग यहाँ पर एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड जेल का इस्तेमाल करता है एज, करते हैं एज अ मिनरल कैरियर, और इस प्रकार हमारी जो, अ, सेंसिटिविटी है वो और कम हो जाती है। तो ये पांच प्रकार हैं, याद रहे तो अच्छी बात है, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसके बाद सिंपल हम यहाँ पे आए थे क्या प्रिपरेशन। अब मैंने जैसे बताया था इसका प्रिपरेशन जो ऊपर हम लोग कर रहे थे उसके प्रिपरेशन में, vaccine वाले प्रिपरेशन में toxoid वाला था, वहां तक वैसा भी कर सकते हैं, अदरवाइज सिंपल यहाँ पर मैंने टिटनस का करके दिखाया है यहाँ पर, ठीक है। Tetanus is an acute disease caused by exotoxin of Clostridium tetani. Exotoxin मतलब जो बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। कौन सा बैक्टीरिया करता है? क्लोस्ट्रीडियम टेटनाई करता है इसको, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ ऑर्गेनिज्म, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ऑर्गेनिज्म सेलेक्ट करेंगे। सुटेबल गुड यील्डिंग स्ट्रेन, ऐसा बैक्टीरिया का स्ट्रेन लेंगे, यानी कि ऐसी प्रजाति लेंगे क्लोस्ट्रीडियम टेटनाई की जो अच्छी मात्रा में क्या करेगा, टॉक्सिन प्रोड्यूस करेगा। Of Clostridium tetani is selected. एक गुड क्वालिटी, गुड यील्डिंग, जो टॉक्सिन बहुत अच्छी मात्रा में बनाए, ऐसा हम स्ट्रेन लेंगे, ठीक है। Now preparation of toxin, this is prepared from the exotoxin. इसको हम कहां से प्रिपेयर करते हैं? एक्सोटॉक्सिन से। एक्सोटॉक्सिन मैंने बताया क्या है, जो बॉडी से बाहर निकाल दी जाती है, ठीक है। एंडोटॉक्सिन जो बॉडी के अंदर बनेगी, यानी कि बैक्टीरिया के अंदर बनेगी तो एंडो, बॉडी के बाहर वो छोड़ देता है एक्सो। ऑफ द एनएरोब, ये किससे, अ, किसके टॉक्सिन से बनता है? एक्सोटॉक्सिन ऑफ एनएरोब। ये एनएरोबिक बैक्टीरिया है Clostridium tetani which was grown in suitable medium, जिसको हम सुटेबल मीडियम में ग्रोन कराते हैं, जैसा कि हमने ऊपर देखा था फर्मेंटर वगैरह, ठीक है ना। The strain produces two types of toxin, यहां पर दो टाइप के टॉक्सिन बनते हैं, ठीक है, namely the tetanolysin and tetanospasmin. दो टाइप के टॉक्सिन बनेंगे, टेटनोलाइसिन और tetanospasmin. Incubate it under optimal condition, इसको हम लोग इंक्यूबेट करेंगे, वही मैंने बताया, एक हमारे पास चैम्बर सा होता है जिसके अंदर टेम्परेचर सेट कर सकते हैं, एक प्रॉपर ऑप्टिमल कंडीशन में इसको हम ऑप्ट-, आ, इंक्यूबेट करेंगे, ग्रो होने देंगे, और इंक्यूबेट मतलब बढ़ने देंगे, until toxin production has reached a satisfactory level, ठीक है ना। तो हम लोग तब तक बैक्टीरिया को इंक्यूबेट करेंगे, ग्रो करने देंगे, जब तक कि टॉक्सिन का लेवल एक सेटिस्फैक्ट्री लेवल तक नहीं पहुंच जाता है। जब हमें लगेगा कि हाँ पर्याप्त मात्रा में टॉक्सिन बन चुका है, ठीक है, उसके बाद हम उसको वहां से बाहर निकाल लेते हैं। फिर कन्वर्जन करेंगे उसको toxoid में। फिल्ट्रेशन ऑफ ब्रोथ कल्चर, जिस कल्चर में जो पीछे फर्मेंटर था जिसके अंदर हमने बैक्टीरिया को ग्रो करवाया था, उसको पूरे को हम बाहर निकाल लेंगे, ठीक है, उसे फिल्टर करेंगे और ट्रीट करेंगे 0.3% फॉर्मलिन से।
And incubate at 37.7, uh, 37 degree centigrade for 2 to 3 week. और फिर हम इसको क्या करेंगे, ट्रीट कराने के बाद एक इंक्यूबेट करते हैं, यानी कि हम हॉट चैम्बर में रखते हैं 37 डिग्री सेंटीग्रेड सेट करके 2 से 3 हफ्ते के लिए, until the toxicity has disappeared, जब तक कि उस टॉक्सिन की टॉक्सिसिटी डिसअपियर नहीं हो जाती है। This is called formal toxoid. अब जब टॉक्सिसिटी हट गई है फॉर्मलिन का यूज करके, तो अब जो टॉक्स वो आया है टॉक्सिन, उसको हमने क्या कहा, फॉर्मल toxoid. डेफिनेशन आ सकती है बेटा, इसका याद रखेंगे। क्लियर है? This impure formal toxoid can be purified by latest technique. अब ये इंप्योर है, इसको हम प्योर कर लेंगे किसी भी लेटेस्ट टेक्निक का यूज करते हुए। Now this is called purified formal toxoid. अब जब प्योर कर लेंगे तो उसको हम लोग प्यूरिफाइड फॉर्मल toxoid कहते हैं। This purified formal toxoid is used in the preparation of toxoid vaccine. और ये जो प्यूरिफाइड फॉर्मल toxoid है, इसको हम लोग इस्तेमाल करते हैं toxoid vaccine बनाने के लिए। भर देंगे आगे जाके लैम्पुल वगैरह के अंदर। This purified tetanus toxoid is used in 3 different types of vaccine as discussed above. अब ये जो प्यूरिफाइड टेटनस toxoid है, ये 3 तरह के vaccine बनाने में हेल्प, मतलब हमारे इस्तेमाल में आता है। ठीक है, जैसे हमने 5 तरह के बने थे, सबसे ऊपर वाला तो फॉर्मल toxoid ही था। ठीक है, कौन कौन से हैं? Preparation of alum precipitate toxoid, preparation of purified toxoid aluminium phosphate या प्यूरिफाइड toxoid एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड। ऊपर के 3 प्रकार के हमने डिस्कस कर लिए थे। इससे हमने toxoid, हमारा फॉर्मल toxoid प्योर हो गया है। उसके बाद हम इनमें से किसी भी 3 प्रकार का vaccine अपनी बना सकते हैं, toxoid vaccine. क्लियर है बातें? तो काफी लंबा चैप्टर अपने अंत की तरफ आ गया है। हाँ, खुशी मिल गई होगी। <laughs> मेरे को भी खुशी मिल गई। ये चैप्टर नंबर 5 ने बहुत तंग किया। खैर काफी लेंदी था थोड़ा सा ये, लेकिन बड़ा समझना जरूरी था। अब समझ में आ गया होगा तो यहाँ से हम कुछ भी बना करके लिख सकते हैं। पता है क्या, अगर एक बार चीज़ समझ में आ गई है तो हम लोग उसको अपने लैंग्वेज में बना करके लिख सकते हैं। तो बेटा करना क्या है, ये सब लोग को आप लोगों को पता है। इस चैप्टर को चाहो तो पार्ट्स में याद करना, टुकड़े टुकड़े करके, थोड़ा थोड़ा करके, एक बार sera पढ़ लिया, एक बार vaccine पढ़ लिया, एक बार toxoid पढ़ लिया, लेकिन रिवीजन करना जरूरी है। एक बारी प्रिपरेशन को लिख के जरूर देखेंगे क्योंकि एग्जाम में ये आती है। ठीक है ना। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेरा नंबर है हमेशा की तरह, कोई डाउट होगा तो मुझे कॉल करेंगे। और ये अपना मस्त ऐप है जिसका आप लोग यूज कर सकते हैं, काफी सारे बच्चे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, क्लास में हमारे जुड़ते हैं, ठीक है, मजा आता है। बात बाकी सबसे जरूरी चीज क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। All the best.